Good afternoon to one and all. मैं तीन बज चुके हैं, अब आज की ट्रेनिंग को स्टार्ट करना चाहूँगा। मैं Vinay Kumar, PGT chemistry, Kendriya Vidyalaya Janakpuri, second shift से। इससे पहले की ट्रेनिंग की स्टार्टिंग की जाए, कुछ जनरल बातें मैं बताना चाहूँगा। सबसे पहले मैं अपनी एंटायर स्क्रीन आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसके बाद आप मेरी स्क्रीन को देख पाएंगे। क्या आप सभी मेरी स्क्रीन को देख पा रहे हैं? आप में से कोई भी बता सकता है?
जी सर, देख।
Thank you Dilbag sir. अब शुरू में सबसे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि कोई ऑडियो ऑन हो तो अपने ऑडियो को आप बंद कर सकते हैं। स्क्रीन पर नीचे यदि आप देखेंगे तो एक ऑडियो का साइन बना हुआ है, यहाँ पर देख पा रहे हैं मेरा कर्सर। यहाँ पर इस ऑडियो के साइन पर यदि आप क्लिक करेंगे या फिर कंट्रोल डी भी दबाएं, कंट्रोल डी, तो आप खुद को म्यूट या अनम्यूट कर सकते हैं। फिलहाल सभी को म्यूट रहना होगा। साथ ही यदि आपका कैमरा ऑन है, जैसे लोकेश जी, अखिलेश जी एंड मनोज जी, तो आप अपने वीडियो को बंद कर सकते हैं। इस वीडियो आइकन पर क्लिक करके मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप सभी अपने अपने वीडियो को बंद कर लें। कंट्रोल ई दबाकर भी आप अपने वीडियोस को बंद कर सकते हैं। तो वीडियो को बंद कर लीजिए। साथ ही मेरी रिक्वेस्ट है, जैसा आप देख पा रहे हैं प्रीति शुक्ला मैडम और बाकी कुछ टीचर्स जो KVS RO की ईमेल से बाहर किसी ईमेल का प्रयोग करके आना चाहेंगे, I can not allow them to join, so I am really sorry. सबसे पहले आप सीधे हाथ की ओर देखिए, राइट हैंड साइड की ओर यदि आप देख रहे होंगे तो यहां पर मैंने चैट बॉक्स को ओपन किया है। चैट बॉक्स का प्रयोग आप शुरुआत में ही अपने किसी भी सेशन में बच्चों को कोई सूचना शुरुआत में ही देने के लिए यूज कर सकते हैं। कोई भी, जैसे अपना ऑडियो एंड वीडियो म्यूट करने जैसी कोई भी इंफॉर्मेशन आप बच्चों को शुरुआत में ही दे सकते हैं चैट के माध्यम से। कोई इंपॉर्टेंट सूचना पीपल में आए, यदि आप सभी ध्यान से देखिएगा, यदि पीपल को आप देख पा रहे हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर राइट हैंड साइड पे और मोबाइल स्क्रीन पर स्क्रीन के ठीक नीचे आपको सभी नाम दिखाई दे रहे होंगे। उन नामों में मेरा नाम Vinay Kumar आप देख पा रहे होंगे दो बार है। एक बार सिंपली Vinay Kumar लिखा हुआ है और एक बार Vinay Kumar के सामने प्रेजेंटेशन लिखा हुआ होगा। आपको मेरे नाम यानी Vinay Kumar प्रेजेंटेशन के ऊपर क्लिक करना होगा, जैसे मैं अखिलेश जी के नाम पर अभी क्लिक करने जा रहा हूं, देखिएगा ये मैंने अखिलेश जी के नाम पर क्लिक किया और जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पर मुझे इस समय तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। पहला ऑप्शन है रिमूव द मीटिंग या रिमूव फ्रॉम मीटिंग, दूसरा ऑप्शन म्यूट का है, ऑलरेडी म्यूटेड है, और ये जो सबसे पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस सबसे पहले ऑप्शन में आपको पिन का एक पिक्चर, एक निशान आपको दिखाई दे रहा होगा। आप मेरे नाम के सामने, Vinay Kumar प्रेजेंटेशन के नाम के सामने जब क्लिक करेंगे तो इस पिन को दबाइए और पिन कर लीजिए। मेरे नाम के सामने आप सभी कृपया क्लिक करें और पिन कर लीजिए। आप सभी ने पिन कर लिया होगा। Thank you so much. मेरी रिक्वेस्ट रहेगी आप सभी से कि कोई भी अपनी स्क्रीन को प्रेजेंट ना करे। यदि कोई अपनी स्क्रीन को प्रेजेंट करने की कोशिश करेगा तो आज की जो मैं वीडियो बना रहा हूं, यह रिकॉर्डिंग हो रही है आज की इस ट्रेनिंग वीडियो की, तो वह ट्रेनिंग वीडियो इंटरप्ट हो जाएगी और फिर मैं इस वीडियो को शाम को आपको नहीं दे पाऊंगा। यदि कोई भी शिक्षक, कोई भी टीचर यदि स्क्रीन प्रेजेंट करता है तो प्लीज आप सभी से मेरा आग्रह है कि इमीडिएटली आप मुझे बताएं, जिससे कि मैं अपनी प्रेजेंटेशन को रिज्यूम कर सकूं। अब शुरुआत करते हैं आज की ट्रेनिंग की सबसे पहली इंफॉर्मेशन से कि किस प्रकार से हम क्लासरूम में बेसिक्स को सीख सकते हैं। आप देख पा रहे हैं मेरी इनबॉक्स को, यह मेरी KVSRO का जो ईमेल है उसकी इनबॉक्स है। आप सब भी जब ईमेल को ओपन करते हैं तो इसी प्रकार से इनबॉक्स दिखाई देता है। ये जो राइट साइड पर आप नाइन डॉट्स देख रहे हैं, एक बार फिर से मैं दिखाना चाहूंगा क्लिक करके। यदि मैं इसको क्लिक करूं, मैं दोबारा से ही ईमेल को ओपन करूंगा, एक मिनट। ये जीमेल की स्क्रीन है गूगल की, इस पर मैंने जीमेल पर क्लिक किया, ये मेरी ईमेल ओपन हुई। अब राइट साइड पर ऊपर की ओर जो ये नाइन डॉट्स हैं, इन नाइन डॉट्स पर यदि मैं क्लिक करूं तो इस प्रकार से यह एक ऐप लॉन्चर की तरह सभी ऐप्स को एक विंडो में ओपन करेगा। यहां पर आप देख पा रहे हैं कि यह क्लासरूम का एक आइकन है। इस क्लासरूम के आइकन पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो मेरा क्लासरूम यहां पर ऑटोमेटिकली प्रेजेंट होगा। आप सभी देख पा रहे होंगे मेरे इस क्लासरूम को। यहां आप ऑलरेडी मेरे बने हुए चार क्लासरूम्स देख पा रहे होंगे। अब मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि किस प्रकार हम क्लास को क्रिएट कर सकते हैं। मेरी रिक्वेस्ट है रश्मि जैन मैडम से, प्लीज रश्मि जैन मैम अपने आप को म्यूट कीजिए। मैं ही म्यूट कर देता हूं। अच्छा, थैंक यू मैम.
हम क्लासेस पर वापस आते हैं। राइट हैंड साइड पर ये जो नाइन डॉट्स का ऐप लॉन्चर अभी हमने जिसके बारे में बात की, इससे ठीक पहले यह जो प्लस का साइन है, यहाँ पर क्रिएट और ज्वाइन की जा सकती है क्लास। मैं सबसे पहले इस पर क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, आप देख पा रहे हैं ज्वाइन क्लास या क्रिएट क्लास का ऑप्शन आ रहा है। यदि मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं क्लास को ज्वाइन करूँगा, लेकिन फ़िलहाल एज अ टीचर मैं क्लास क्रिएट पर क्लिक करूँगा और क्लास को क्रिएट करूँगा। क्लास नेम में सबसे पहले मैं अपने विद्यालय का कोड डालूँगा 1424, फिर मैं अंडरस्कोर करूँगा। क्लास, ये मेरे स्कूल की शिफ्ट को मैं यहाँ पर लिखूँगा S2, इसके बाद फिर अंडरस्कोर करूँगा और मैं अपनी यहाँ पर एक नई क्लास जनरेट कर सकता हूँ ट्वेल्थ सी। सपोज मैंने ट्वेल्थ सी जनरेट की। सेक्शन में मैं अपने सब्जेक्ट का नाम डाल दूँगा जिससे कि यह प्रोमिनेंटली मुझे दिखे, और अपना नाम रख दूँगा विनय। मैंने सेक्शन में अपने सब्जेक्ट केमिस्ट्री और अपना नाम यहाँ पर डाला है, एंट्री की है विनय। सब्जेक्ट में भी हम कर सकते हैं एंट्री, आपका सवाल होगा, बिल्कुल कर सकते हैं। ये देखिए सब्जेक्ट में एंट्री कर दी हमने केमिस्ट्री की, मैंने स्मॉल लेटर्स में लिखा है यहाँ पर सब्जेक्ट में। रूम मींस लोकेशन, किस लोकेशन में आप चाहेंगे कि आपकी यह क्लास क्रिएट हो। लोकेशन कहीं भी आप सेम ना करें किन्हीं भी दो क्लासेस की। तो फिलहाल मुझे जरूरत नहीं है लोकेशन डालने की, मैं अब क्लास क्रिएट करने जा रहा हूं। ध्यान से देखिएगा, क्लास नेम और सेक्शन ही प्रोमिनेंटली अपीयर होंगे। मैंने इस तरह से क्लास नेम इसलिए रखा है जिससे कि यदि कोई हायर ऑफिशियल्स हमारी क्लास में इंस्पेक्शन या हमारी क्लास में एंट्री करे तो बहुत सारी क्लासेस में होने के कारण जो एक शुरुआत में परेशानी होगी पहचानने में, वह दूर हो जाएगी। इससे आते ही वह समझ जाएँगे कि यस, यह 1424 यानी कि Vinay Kumar का इस Kendriya Vidyalaya Janakpuri है, शिफ्ट 2 है, ट्वेल्व सी क्लास है और सेक्शन में केमिस्ट्री सब्जेक्ट है और उसका टीचर विनय है। मैं आपको दिखाता हूं क्लास क्रिएट करके राइट हैंड साइड पर यह जो क्रिएट का बटन है, मैं इस पर क्लिक करने जा रहा हूं। देखिए क्लास क्रिएट हो रही है, आप देख पा रहे हैं क्लास क्रिएट हो चुकी है। अब सबसे पहले आप ऊपर देखिए क्लास में इस ब्लू स्क्रीन पर आपको जो मैंने क्लास का नाम डाला 1424 शिफ्ट 2 12C, वह क्रिएट हो चुका है, दिख रहा है। मेरा सब्जेक्ट केमिस्ट्री और विनय जो मैंने सेक्शन में लिखा वह भी प्रोमिनेंटली दिख रहा है। यहां पर आप क्लास कोड को भी देख पा रहे हैं, यह देखिए इस प्रकार से आप क्लास कोड को प्रेजेंट भी कर सकते हैं स्टूडेंट्स को ज्वाइनिंग के लिए। क्लास कोड के माध्यम से इसको यूज करके स्टूडेंट्स जो शुरुआत में हमने प्लस आइकन को क्लिक किया था और ज्वाइन क्लास का ऑप्शन आया था, वहां क्लिक करके क्लास को ज्वाइन कर सकता है। फिलहाल यहां देखिए आप मीट लिंक देख पा रहे होंगे, जनरेट मीट लिंक का ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहां पर मीट लिंक जनरेट करने का ऑप्शन है। मैं इस पर क्लिक करके मीट लिंक को जनरेट करूंगा। ये देखिए मीट लिंक जनरेट हो चुका है और यह सभी स्टूडेंट्स को विजिबल भी है। मैं इसको सेव करूंगा। यह सेव हो रहा है। यह देखिए अब यह मीट लिंक आपको दिखाई दे रहा है। यहां पर हम इसे जनरेट कर चुके हैं। इस मीट लिंक के माध्यम से हम सभी बच्चों के साथ कभी भी कोई भी मीटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बारे में जानकारी कुछ देर बाद देंगे। सबसे पहले राइट हैंड साइड पर ऊपर आइए, यहां पर देखिए यह जो व्हील जैसा एक आइकन बना हुआ है, यह सेटिंग्स का आइकन है। जब मैं इसको क्लिक करूंगा तो सेटिंग्स की पूरी विंडो ओपन होगी। यह सेटिंग्स है, क्लास डिटेल्स वही हैं जो मैंने अभी ऐड की थी, class name, section, subject. General में क्लास कोड आपको दिख पा रहा है। आशा गर्ग मैम बाहर की ईमेल आईडी से आने का प्रयास कर रही हैं। I am really sorry, मैं उन्हें एंट्री नहीं दे पाऊंगा। कोई प्लीज उनको इन्फॉर्म करे कि केवल KVSRO की ही ईमेल से वह आए। यहां पर आप देख पा रहे हैं जनरल सेटिंग्स में क्लास कोड के ऑप्शंस हैं, क्लिक करने पर जो आ रहे हैं डिस्प्ले, कॉपी, रीसेट, डिसेबल। आप इसे डिस्प्ले कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं कहीं पेस्ट करने के लिए, रीसेट कर सकते हैं दोबारा से, और डिसेबल भी कर सकते हैं कि ये किसी बच्चे को दिखाई ना दे। यूजुअली यदि आपकी क्लास में सभी बच्चे आ जाएं तो आप इसे डिसेबल कर सकते हैं। रीसेट भी कर सकते हैं यदि आपको लगता है क्लास के इस कोड का मिसयूज हो रहा है, लेकिन इसे एक या दो बार से ज्यादा ना करें क्योंकि तीन बार के बाद फिलहाल यह ऑप्शन अवेलेबल नहीं है कि आप इसे रीसेट कर पाएं। स्ट्रीम में यदि मैं देखूं तो यहां पर तीन ऑप्शंस आएंगे क्लिक करने पर। Students can post and comment, students can only comment, only teachers can post और कमेंट। तो ये मैं फिलहाल चाहता हूं कि स्टूडेंट्स पोस्ट और कमेंट कर पाएं, तो मैं पहले ऑप्शन को ही चूज करूंगा। Class work on the stream, यहां पर ऑप्शन है कि show attachment and details, show condensed notifications and hide notifications. मैं चाहता हूं कि सभी बच्चे अटैचमेंट और डिटेल्स देख पाएं, तो मैं पहले ऑप्शन को चूज करता हूं। शो डिलीटेड आइटम्स, अगर आपके साथ एक या दो टीचर्स मौजूद हैं तो वो सभी डिलीटेड आइटम्स को देख पाएंगे, टीचर्स कोई भी डिलीटेड आइटम्स को देख पाएंगे। मीट का लिंक हम जनरेट कर चुके हैं, यह विजिबल है सभी स्टूडेंट्स को।
नीचे ग्रेडिंग की बात हो रही है ओवरऑल ग्रेड कैलकुलेशन के लिए। नो ओवरऑल ग्रेड को मैं कर लूँगा टोटल पॉइंट्स पे। और राइट हैंड साइड में ऊपर की ओर यह जो एक ब्लू बटन आप देख पा रहे हैं, सेव जिस पर लिखा हुआ है, मैं इस पर क्लिक करूँगा और इस अपनी इस सेटिंग्स को सेव कर लूँगा। देखिए आप सेटिंग्स सेव हो रही हैं और हम वापस क्लासरूम में आ गए हैं। आपको यहाँ क्लासरूम में चार ऊपर टैब्स दिख रहे होंगे। ये चार डिफरेंट पेजेस होंगे हमारे यहाँ पर। Stream, class work, people and grades. सबसे पहले मैं आपको स्ट्रीम के बारे में बता दूँ। स्ट्रीम हमारे लिए ठीक वैसे ही काम करती है जैसे फेसबुक या ट्विटर पर टाइमलाइन करती है। जैसे फेसबुक पर कोई भी कुछ भी पोस्ट करता है तो वो आपकी टाइमलाइन पर दिख रहा होता है। ठीक वैसे ही स्ट्रीम पर यदि आप कोई भी क्लास वर्क देंगे, कोई भी स्टूडेंट कमेंट करेगा, पोस्ट करेगा कुछ, तो वो स्ट्रीम पर आपको दिखाई देगा। अब हम चलते हैं सबसे पहली चीज पीपल पर, क्योंकि स्टूडेंट्स को ऐड करना बहुत जरूरी है। टीचर्स यदि कोई आप साथ में ऐड करना चाहते हैं, किसी को इनवाइट करना चाहते हैं तो भी बहुत जरूरी है। टीचर्स के नाम के सामने आप देख पा रहे हैं एक आइकन बना हुआ है इनवाइट टीचर्स का। यदि मैं इस पर क्लिक करूँ तो एक विंडो पॉपअप होती है। इस विंडो में मैं यदि टीचर का ईमेल ऐड कर दूँ तो मैं उसको इनवाइट कर सकता हूँ। फिलहाल मुझे किसी भी टीचर को इनवाइट नहीं करना है, मैं स्टूडेंट्स को ऐड करता हूँ। यदि मैं स्टूडेंट को क्लिक करूँ तो फिर से वैसे ही एक विंडो पॉपअप होती है जिसमें एक बार फिर से मैं ईमेल टाइप कर सकता हूँ। चलिए एक स्टूडेंट को ऐड करते हैं। मैं एक स्टूडेंट वानी को ऐड करने जा रहा हूँ। आप सभी देख पा रहे होंगे मैंने यहाँ पर स्टूडेंट वानी का ईमेल टाइप किया और जैसे ही मैंने इसको टाइप किया नीचे सर्च रिजल्ट में वह ईमेल खुद ही आ गया। अब जैसे ही यह नीचे आया मैं इस पर क्लिक कर दूँगा। क्लिक करते ही ईमेल ऐड हो गया और अब मुझे केवल इनवाइट करना है तो मैं नीचे इनवाइट पर क्लिक करूँगा। देखिए मैं क्लिक करने जा रहा हूँ, इनवाइट हो रहा है स्टूडेंट। अब आप देख सकते हैं कि स्टूडेंट्स में नीचे यहाँ पर वानी का नाम आ गया है। थोड़ा लाइट फॉन्ट में है क्योंकि अभी यह इनवाइटेड है और नाम के सामने ब्रैकेट में इनवाइटेड भी लिखा हुआ है। मैं एक और बात बताना चाहूँगा आपको कि ईमेल एक एक करके ऐड करने की बजाय मैं एक साथ अपनी पूरी क्लास को भी ऐड कर सकता हूँ। आप जानना चाहेंगे कैसे, मैं आपको बताता हूँ।
यह देखिए, यह मैंने एक एक्सेल शीट पूरी ओपन की हुई है। मैं यहाँ से बच्चों को, बच्चों की ईमेल्स को कॉपी करता हूँ सभी को। आप देख ही पा रहे होंगे। मैंने सभी बच्चों की ईमेल्स को कॉपी किया, वापस से क्लासरूम में आया, स्टूडेंट्स के इनवाइट स्टूडेंट आइकन पर मैंने क्लिक किया, टाइप अ नेम और ईमेल पर मैंने इन सबको पेस्ट कर दिया एक साथ। अब एक बार फिर से सर्च रिजल्ट पर सभी ईमेल्स आ गए हैं। जैसे ही मैंने इन पर क्लिक किया और सभी के सभी मेरे 31 स्टूडेंट्स इस समय यहाँ पर उनकी ईमेल्स ऐड हो गई हैं। अब मुझे सिर्फ इनको इनवाइट करना है, यह बटन दबाकर सभी को इनविटेशन चला जाएगा। फिलहाल मैं इनको ऐड नहीं करना चाहता तो मैं इनको कैंसिल करूँगा। इस प्रकार आपने देखा कि कैसे आप कॉपी पेस्ट करके सभी स्टूडेंट्स को ऐड कर सकते हैं। मैं आपको जरा यह भी बताना चाहूँगा और दिखाना चाहूँगा कि किस प्रकार एक स्टूडेंट को अपनी ईमेल में आपका यह जो रिक्वेस्ट आपने भेजी है दिखाई देगी। तो चलिए मैं आपको एक स्टूडेंट की ईमेल दिखाना चाहूँगा। यहां पर यह स्टूडेंट की ईमेल है। चलिए इसको लॉगिन करते हैं। आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट की ईमेल को मैं लॉगिन कर रहा हूं। जैसे ही मैंने इसको लॉगिन किया, आप देख पा रहे हैं सबसे ऊपर मेरी ही द्वारा भेजी गई क्लास इनविटेशन है। स्टूडेंट इसको ओपन करेगा और इस प्रकार से स्क्रीन प्रेजेंट होगी। आपके द्वारा भेजे गए इनविटेशन में हर एक स्टूडेंट के स्क्रीन पर इस प्रकार से ईमेल दिखाई देती है। स्टूडेंट इस ज्वाइन पर क्लिक करेगा, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, यस, यही ज्वाइन बटन। जैसे ही इस पर स्टूडेंट क्लिक करेगा वह क्लासरूम को ज्वाइन कर जाएगा। वह इस समय क्लासरूम ज्वाइन कर गया। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि स्टूडेंट बोलते हैं, सर मैंने ज्वाइन दबाया, मैम मैं ज्वाइन नहीं कर पा रहा हूँ उसके बावजूद। तो आप स्टूडेंट्स को बोलिए कि ये जो ऐप लॉन्चर है nine dots right hand side पर, वह इसको ओपन करे और इस क्लासरूम वाले आइकन पर क्लिक करे।
नाइन डॉट ऐप लॉन्चर से जैसे ही वह क्लिक करेगा स्टूडेंट तो उसको वहाँ पर क्लासरूम दिखाई देगी, ज्वाइन का ऑप्शन भी दिखाई देगा और डिक्लाइन का भी। स्टूडेंट को यह ज्वाइन करना है, इस बटन पर क्लिक करना है। मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही स्टूडेंट इस बटन को क्लिक करेगा, आप देख सकते हैं स्टूडेंट की क्लासरूम में एंट्री हो चुकी है। यह स्टूडेंट की क्लासरूम है। यहाँ ऊपर देखिए, stream, class work and people, केवल तीन ही आपको यहाँ टैब दिखाई दे रहे होंगे, जबकि मेरे वाली क्लास में यानी कि टीचर्स की क्लास में आप देख पा रहे हैं चार टैब है, ग्रेड का टैब एक्स्ट्रा है। अब इस प्रकार हमने जाना कि हम कैसे इनवाइट कर सकते हैं सभी टीचर्स को और स्टूडेंट्स को। अब हम तीसरे सबसे महत्वपूर्ण पेज पर चलते हैं, क्लास वर्क, क्योंकि सबसे ज्यादा हमें as a teacher class work को ही यूज करना है, बच्चों को वर्क असाइन करना है। तो चलिए समझते हैं कि क्लास वर्क में हम क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं लेफ्ट साइड पर स्ट्रीम के नीचे की ओर यह ब्लू बटन जहाँ क्रिएट लिखा हुआ है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा एक छोटी सी विंडो पॉपअप होगी, assignment, quiz assignment, question, material and reuse post की। सबसे पहले हम बात करते हैं असाइनमेंट्स की। मैं असाइनमेंट पर क्लिक करता हूँ तो इस प्रकार से यह विंडो ओपन होगी। सपोज यदि मुझे सबसे पहला अपना यदि कोई असाइनमेंट देना है और वह चैप्टर सॉलिड स्टेट से है, तो मैं यहाँ पर टाइटल लिख दूँगा सॉलिड स्टेट। इंस्ट्रक्शंस में सपोज यदि मैं चाहता हूँ कि सभी स्टूडेंट्स वर्क को कंप्लीट करें जो भी मैं देने जा रहा हूँ, तो मैं लिखूँगा please see the work attached and complete it. Instructions मैं छोटी लिख रहा हूँ, आप बिल्कुल स्पेसिफिकली इंस्ट्रक्शंस दीजिएगा जिससे सभी स्टूडेंट्स को आपकी क्लास में इंस्ट्रक्शंस क्लियर हो और वह कर पाएँ। राइट हैंड साइड पर आप देख पा रहे हैं फॉर सबसे पहला आइकन है यह। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा सभी क्लासेस ओपन हो जाएँगी। यहाँ ट्वेल्थ सी से लेके मेरी सभी क्लासेस हैं। यदि मैं एक से ज्यादा क्लास पढ़ाता हूँ नाइन्थ में या किसी भी क्लास में, टेंथ या कोई भी क्लास, तो मैं उन सभी क्लासेस को एक साथ सेलेक्ट कर सकता हूँ। यह जैसे मैंने सेलेक्ट किया एक और चेक बॉक्स पर क्लिक करके, और जैसे ही मैं इसको छोड़ूँगा तो वह दोनों क्लास एक साथ यहाँ सेलेक्ट होंगी। फिलहाल मैं केवल एक ही क्लास में देना चाहता हूँ, तो मैं केवल ट्वेल्थ सी जो मैंने क्लास क्रिएट की है मैं उसको ही रहने दूँगा।
पॉइंट्स यहाँ पर 100 हैं, पॉइंट्स यानी कि आप कितने मार्क्स उस पर्टिकुलर असाइनमेंट को देना चाहते हैं। ड्यू डेट, ड्यू डेट यानी कि आप कब तक चाहते हैं स्टूडेंट इसे कंप्लीट करें। चलिए मैं इसको नाइनटीन्थ जून तक कर देता हूं कि मैं चाहता हूं सभी स्टूडेंट नाइनटीन जून तक करें। कब तक? मैं चाहता हूं रात के 11 बजे तक का उनके पास वक्त हो। तो मैंने यहां पर ड्यू डेट भी दी। टॉपिक, मैं यहां पर एक टॉपिक क्रिएट करूंगा। टॉपिक यानी कि आप क्या हेडलाइन देना चाह रहे हैं अपने वर्क को। मैं हेडलाइन दूंगा सॉलिड स्टेट वर्क सबमिशन। अब वापस से मैं यहां आऊंगा, लेफ्ट हैंड साइड पर देखिए इंस्ट्रक्शंस में आपके पास यहां दो आइकन आपको दिख रहे हैं, ऐड एंड क्रिएट। चलिए हम सबसे पहले क्रिएट की बात करते हैं। मैं जैसे ही क्रिएट पर क्लिक करूंगा, यहां पर docs, slide, sheet, drawing and forms, यह पांच ऑप्शन ओपन होंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा डॉक्स की। चलिए गूगल डॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से हम गूगल डॉक्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार से गूगल डॉक्स का एक पेज ओपन होगा। इस गूगल डॉक्स में मैं क्वेश्चंस या जिस भी फॉर्म में चाहूं अपना या कोई भी नोट्स यदि मैं चाहूं स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर सकता हूं। यदि मैं टाइप करना चाहता हूं तो मैं टाइप कर सकता हूं, आप देख पा रहे होंगे। और एक और इजी चीज बात करते हैं हम, आप यहां देखिए ऊपर अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट के नीचे इतने सारे टैब्स में आपको यह टूल्स का टैब दिखाई दे रहा होगा। यस, यही वाला। हम इस पर क्लिक करेंगे, एक विंडो पॉपअप होगी। यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो आप एक एक करके देख सकते हैं। फिलहाल मैं आपको बताना चाहूंगा वॉइस टाइपिंग का ऑप्शन। जैसे ही मैं इसको क्लिक करूंगा या C T R L shift S, आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं एक स्पीकिंग आइकन, स्पीकर का आइकन यहां पर आ गया है। अब मैं यदि इसको क्लिक करूं तो यह हाईलाइट हो जाएगा, उसके बाद मैं जो भी बोलूंगा वह यहां पर टाइप हो सकेगा। देखते हैं चलिए एक बार। What is the capital of Kerala? Please mention any two characteristics of the rainforest in Kerala and also mention some of the animals present in them. आपने देखा किस प्रकार से मैंने जो भी बोला वह डॉक पर बोलते ही अपने आप टाइप हो गया।
इस प्रकार से आप टाइपिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा कई गूगल में एड ऑन्स मौजूद हैं जिनके बारे में आप सर्च कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं और उन एड ऑन्स को यूज करके आप लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, ट्रांसलेट के ऑप्शन में जाके कर सकते हैं। और इस प्रकार से एक डॉक्यूमेंट में आप बच्चों को नोट्स या कोई भी अगर क्वेश्चंस प्रोवाइड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो मैं इससे बाहर आना चाहूंगा अभी। यह जो डॉक्यूमेंट है इसके अलावा हम स्लाइड्स में जा सकते हैं और जैसे आप पीपीटी की स्लाइड्स बनाते हैं, कोई भी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाते हैं, ठीक वैसे ही यहां पर भी आप प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। जैसे सबसे पहली प्रेजेंटेशन के लिए सबसे पहली स्लाइड आपको दिख रही है। यहां मैं जो भी चाहूं चैप्टर के शॉर्ट नोट्स या क्वेश्चंस जो भी चाहूं, एक्सरसाइज तक खुद क्वेश्चंस बनाकर मैं बच्चों को भेज सकता हूं। क्रिएटिवली मैं चैप्टर्स के पिक्चर्स या कोई फ्लो चार्ट्स ऐड करके भेज सकता हूं। That depends कि मैं एज अ टीचर क्या चाहता हूं, क्या भेजना चाहता हूं as per the requirement of my subject and my students. तो मैं इसको भी क्लोज करना चाहूंगा क्योंकि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बस एक एक स्लाइड ऐड करके आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। हम इसके बाद यहां पर क्रिएट में देखेंगे एक और लास्ट में फॉर्म है, थोड़ी ही देर में इसकी बात करने वाला हूं मैं। सबसे पहले मैं इन डॉक्यूमेंट और प्रेजेंटेशन को क्लोज करता हूं और एक वर्क असाइन कर देता हूं। मैं वर्क देना चाहता हूं, please submit the notes of solid state, please submit the notes of solid state. मैं चाहता हूं कि स्टूडेंट सॉलिड स्टेट के नोट्स दे जो हमने पिछले चैप्टर में किए। मैं पूरा टाइप नहीं कर रहा हूं यहां पर, फिलहाल इतना ही मैंने लिखा है। अब मैं इसको असाइन कर दूंगा। यहां पर राइट साइड में ऊपर जो ब्लू बटन था, जैसे ही मैं उस पर क्लिक करूंगा यह क्वेश्चन असाइन हो जाएगा। यह देखिए जो मेरा टॉपिक था वह पूरा यहां पर टाइटल के साथ दिख रहा है। यदि मैं इस पर क्लिक करूं तो आप देखिए आपको दिख पा रहा होगा राइट साइड में असाइंड वन है और टर्न्ड इन जीरो, क्योंकि स्टूडेंट वानी को जिसको हमने ऐड किया है अपनी क्लासरूम में, एक ही स्टूडेंट है, उसको यह असाइन हुआ है। यदि आपकी क्लास में ज्यादा स्टूडेंट्स हैं 40, 50, तो जितने भी हैं, यदि 50 हैं तो 50 को असाइन होगा ये, और जितने टर्न इन करेंगे यानी कि सबमिट करेंगे वो यहां पर लेफ्ट साइड में दिखता जाएगा। मैं आपको दिखाना चाहूंगा स्टूडेंट वानी की क्लासरूम को। यहां देखिएगा आप, स्टूडेंट वानी की क्लासरूम में आप उसकी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यह क्वेश्चन आ गया है स्ट्रीम पर, please see submit the notes of solid state. जो भी मैंने टाइप किया वो यहां पर आ गया है। तो मैं वापस क्लासरूम में चलता हूं, एक क्वेश्चन और क्रिएट करेंगे अब हम। अभी मैंने आपको असाइनमेंट के बारे में बताया, अब मैं क्विज असाइनमेंट पर क्लिक करता हूं।
क्विज असाइनमेंट पर आप देख पा रहे हैं ऑटोमेटिकली एक ब्लैंक क्विज जनरेट हो गया है। हम यहाँ पर अब एक बार फिर से क्विज बनाकर देखेंगे। मैं सॉलिड स्टेट का ही एक क्विज बनाकर देखता हूँ। इंस्ट्रक्शंस में मैं लिखूँगा please attempt the Google form quiz. Instruction में मैंने वह लिख दिया। एक बार फिर से राइट साइड में हम क्लास को असाइन कर सकते हैं, पॉइंट्स को, ड्यू डेट, मैं फिर से ड्यू डेट देना चाहूँगा इस बार सैटरडे यानी कि ट्वेंटी जून तक की। टाइम मैं मिडनाइट का ही रखना चाहूँगा 11:59 तक का। मैंने वह असाइन किया। टॉपिक, मैं टॉपिक क्रिएट करूँगा क्विज सॉलिड। अब यहाँ पर वापस आता हूँ और इस क्विज को मैं क्रिएट करने के लिए इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, आप देख पा रहे हैं गूगल फॉर्म ओपन हो गया है। सबसे पहले लेफ्ट साइड में जाके मैं इसका नाम थोड़ा चेंज करता हूँ। मैं इसका नाम दूँगा सॉलिड। एंड क्विज पर मैं यहाँ मिडिल में क्लिक करूँगा, इसका नाम भी मैं चेंज करूँगा सॉलिड स्टेट। सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि सेटिंग्स जो हैं क्या मैंने ठीक की हैं, क्योंकि बिना सेटिंग्स के तो यह क्विज बन ही नहीं पाएगा। तो राइट साइड में इस सेंड वाले ब्लू बटन के पास में फिर से आप व्हील वाला सेटिंग का आइकन देख पा रहे हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूं। क्लिक करने पर यह विंडो पॉपअप होगी जिसमें आप देख पा रहे होंगे जनरल, प्रेजेंटेशन एंड क्विजेस के तीन टैब। सबसे पहले मैं जनरल पर आना चाहूंगा। यस, आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले हम कलेक्ट ईमेल एड्रेस को क्लिक करेंगे, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो भी स्टूडेंट जिस भी ईमेल आईडी से आया है वह ईमेल आईडी कलेक्ट हो जाए। रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स रिसिप्ट, यस, हम इस चेक बॉक्स को भी क्लिक करेंगे। यहां पर दो ऑप्शन है, if respondent requested and always. Response receipt क्या है? जो भी स्टूडेंट पूरे के पूरे इस गूगल फॉर्म क्विज को अटेम्प्ट करेगा उसको अपने द्वारा अटेम्प्ट किए गए सभी आंसर्स वापस प्राप्त हो जाएं, ऑब्टेन हो जाएं उसकी ईमेल में। तो मैं नहीं चाहता फिलहाल ऑलवेज करना, मैं चाहता हूं कि यह इफ रेस्पोंडेंट रिक्वेस्टेड, कि अगर बच्चा रिक्वेस्ट करता है तो उसको ईमेल में जाए। साइन इन का नीचे एक और ऑप्शन है, यहां पर आप देख पा रहे हैं यह केवल KVS दिल्ली रीजन और उसके ट्रस्टेड ऑर्गेनाइजेशंस के लिए ही रिस्ट्रिक्टेड है। यहां पर एक ऑप्शन और है, limit to one response. Yes, मैं इस पर क्लिक करूंगा। मैं चाहता हूं एक स्टूडेंट एक ही बार केवल रिस्पॉन्ड कर पाए। Respondent can edit after after submit, जी नहीं, मैं नहीं चाहता यह। See summary chart and text response, फिलहाल इसकी भी आवश्यकता नहीं। प्रेजेंटेशन पर आते हैं। शो प्रोग्रेस बार, यस, मैं चाहता हूं कि प्रोग्रेस बार के फॉर्म में मुझे पता चलता रहे कितने क्वेश्चंस कौन स्टूडेंट कर रहा है। ज्यादा क्लासेस होने पर और ज्यादा बेहतरीन तरीके से आप देख पाते हैं class wise submission. Shuffle question order, क्या मैं चाहता हूं क्वेश्चंस शफल होकर आए? फिलहाल मैं नहीं चाहता कि क्वेश्चन सफल शफल होकर आए। कंफर्मेशन मैसेज, या जब भी कोई स्टूडेंट फॉर्म को सबमिट करता है तो एक कंफर्मेशन मैसेज आता है। यूजुअली है बाय डिफॉल्ट यही है जो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, your response has been recorded. मैं नहीं चाहता इसको चेंज करना तो मैं इसको ऐसे एज इट इज छोड़ता हूं। मैं जाता हूं तीसरे टैब क्विजेस पर। यह सबसे इंपॉर्टेंट टैब है क्योंकि यहां पर हमें इसे क्विज में चेंज करना है। आप देख रहे हैं इस समय मैंने इसको ऑफ किया, अब मैं फिर से इसको ऑन करता हूं। इस प्रकार से है ऑन होना बहुत बहुत जरूरी है, बिना ऑन किए आप इसे क्विज में कन्वर्ट नहीं कर सकते। रिलीज ग्रेड में भी ध्यान दीजिएगा, इमीडिएटली आफ्टर ईच सबमिशन ना करें। As a as a teacher मैं चाहूंगा कि जो भी स्टूडेंट सबमिट कर रहा है मैं मैनुअल रिव्यू के बाद ही ग्रेड को सबमिट करूं। रिस्पोंडेंट्स यानी कि स्टूडेंट्स क्या देख सकते हैं, तीनों चेक बॉक्स क्लिक्ड हैं, मिस्ड क्वेश्चंस, करेक्ट आंसर्स और पॉइंट वैल्यूज। पॉइंट वैल्यूज यानी कि जितने नंबर में असाइन करूंगा। मैं चाहता हूं कि तीनों ही स्टूडेंट्स देखें, इसलिए तीनों चेक बॉक्सेस क्लिक्ड है। अब मैं सेव पर नीचे की ओर देखिए, सेव, मैं इस पर क्लिक करूंगा और अपनी इन सेटिंग्स को सेव करूंगा। आप देख पा रहे हैं, यस, मैं इसको क्लिक करने जा रहा हूं। इस प्रकार से हमने सेटिंग्स कर ली। अब हमारा यह गूगल क्विज तैयार है कि अब हम इसको बनाएं। सबसे पहला क्वेश्चन मैं ऐड करता हूं, योर नेम। आप देख पा रहे हैं ऑटोमेटिकली शॉर्ट आंसर में आ गया है ये। नीचे रिक्वायर्ड का ऑप्शन है, मैं इसको क्लिक करता हूं। यह अब रिक्वायर्ड क्वेश्चन बन गया है, स्टूडेंट इसको किए बगैर आगे नहीं बढ़ पाएगा। राइट साइड में ये जो प्लस का ऑप्शन है, इसको क्लिक करने से आप एक और क्वेश्चन को ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहां पर एक और क्वेश्चन ऐड कर रहा हूं, विच सेक्शन ऑफ ट्वेल्थ। यदि दो या दो से ज्यादा स्टूडेंट क्लासेस हैं जहां पे आप दे रहे हैं तो इस तरह का क्वेश्चन आप बना सकते हैं। फिलहाल मैं यहां पर B and C options generate कर रहा हूं मल्टीपल चॉइस में। इसको भी मैं रिक्वायर्ड कर देता हूं लेफ्ट साइड नीचे। फिर से प्लस पर क्लिक करूंगा ऐड क्वेश्चन करने के लिए राइट साइड में। अब यहां से मैं मेन क्वेश्चन ऐड करना शुरू करूंगा एज अ टीचर। जो भी क्वेश्चन आपको चाहिए, आप बनाना चाहते हैं, आप वो यहां पर एक एक करके क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। चलिए जल्दी से एक क्वेश्चन हम यहां पर ऐड कर लेते हैं।
Which of the following is solid? एक जनरल क्वेश्चन बना देते हैं, ऑप्शन में बना देते हैं gas, oil, milk and salt. अब नीचे की ओर आप लेफ्ट साइड पर देख रहे हैं आंसर की लिखा हुआ आ रहा है। आंसर की पर मुझे क्लिक करना होगा ताकि मैं इसका सही आंसर लगा पाऊं। यदि मैं सही आंसर इसमें फीड इन करूंगा तभी तो यह ऑटोमेटिकली कलेक्ट करेगा मेरे सभी स्टूडेंट के रिस्पॉन्सेज को और कैलकुलेट करेगा उनके ग्रेड पॉइंट। तो मैं इस पर क्लिक करता हूं आंसर की पर। जैसे ही मैंने इसको क्लिक किया तो अब आप देख पा रहे हैं यहां फोर सर्कल्स आ गए हैं टिक करने के लिए करेक्ट आंसर और राइट साइड पे पॉइंट्स। सबसे पहले मैं यहां पर पॉइंट देना चाहूंगा, मैंने टू पॉइंट दिए, मैं चाहता हूं दो नंबर का हो यह क्वेश्चन, और सही आंसर सॉल्ट पर मैंने क्लिक किया। जैसे ही मैंने क्लियर किया यह क्लिक, आप देख पा रहे होंगे सॉल्ट के सामने एक ग्रीन कलर का टिक आ रहा है। इस क्वेश्चन को अब मैं डन करूंगा। यहां पर डन का ऑप्शन है, डन करते ही यह क्वेश्चन बन गया है। सॉल्ट के सामने अभी भी एक ग्रीन टिक है क्योंकि यह आंसर मैंने यहां पर फीड इन किया है। अब मैं इसको भी एक रिक्वायर्ड क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दूंगा इस तरह। यस, रिक्वायर्ड मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया है। अब यह गूगल क्विज फॉर्म तैयार है। फिलहाल कुछ चीजें और बताना चाहूंगा मैं। सेटिंग्स के इस व्हील आइकन के पास में लेफ्ट हैंड साइड पर देखिए एक प्रीव्यू का ऑप्शन है और एक कस्टमाइज थीम का ऑप्शन है। पहले मैं आपको कस्टमाइज थीम का ऑप्शन बताना चाहूंगा। इसको यूज करके आप अपने इस गूगल फॉर्म क्विज की प्रेजेंटेशन को, अपीयरेंस को बहुत बेहतरीन बना सकते हैं। यह देखिए, मैं इसको क्लिक करता हूं, इस प्रकार से थीम के ऑप्शंस आएंगे। मैं इमेज चूज इमेज पर क्लिक करूंगा हेडर पर। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा एक नई विंडो पॉपअप होगी और मैं इसको चूज कर सकता हूं। फिलहाल चलिए मैं बीकर वाले इस इमेज को इंसर्ट करता हूं क्लिक करके, तो आप देखिए यह इमेज अब इंसर्ट हो जाएगी और ऑटोमेटिकली एक कलर का शेड भी आ गया है। मैं चाहूं तो इस कलर के शेड को यहां बैकग्राउंड कलर से डार्क भी कर सकता हूं। फॉन्ट स्टाइल मैं चाहता हूं थोड़ी प्लेफुल हो, थोड़ी अट्रैक्टिव हो, तो नीचे की ओर यहां राइट साइड में मैंने फॉन्ट साइड साइज को भी, स्टाइल को एक्चुअली चेंज किया है। अब आप देख पा रहे हैं यह अपीयरेंस थोड़ी पहले से अब बहुत बेहतर हो गई है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा यह जो मिडिल में राइट साइड में व्हील आइकन यानी कि सेटिंग आइकन से पहले प्रीव्यू ऑप्शन है आई वाले आइकन पर, इस पर क्लिक करके क्या होगा। जब हम इसको क्लिक करते हैं तो हम देख पाते हैं कि हमारा बच्चा, हमारे स्टूडेंट हमारे इस बनाए हुए गूगल क्विज फॉर्म को किस प्रकार से देख पाएंगे। तो हमने जो यह क्विज बनाया है एक स्टूडेंट को इस प्रकार से दिखाई देगा।
देख पा रहे हैं आप? यस, इस प्रकार से हमारा स्टूडेंट इस क्विज को देख पाएगा। चलिए मैं प्रीव्यू बंद करता हूं। क्विज भी जनरेट हो चुका है, इसको भी बंद करता हूं। क्लासरूम में आता हूं। यहां पर नीचे देखिए ब्लैंक क्विज जो मेरा मैंने क्रिएट किया हुआ है यहां पर, इस क्विज के नीचे ग्रेड इंपोर्टिंग, मैं क्विज ऑलरेडी बना चुका हूं। यहां ग्रेड इंपोर्टिंग को ऑन, ऑन करना बहुत जरूरी है, हमें इसे ऑन करना है। तो चलिए इसको ऑन करते हैं। यस, अब आप देख पा रहे हैं यह ऑन हो गया है। अब मैं इसको असाइन कर सकता हूं। एक बार यहां देखिए असाइन पर राइट हैंड साइड ऊपर, मैं यदि राइट साइड में असाइन के पास वाले इस आइकन पर क्लिक करूं तो यहां पर मुझे कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, assign, schedule, save draft and discard draft. मैं यदि स्केड्यूल पर क्लिक करूं तो मैं यहां पर स्केड्यूल कर सकता हूं कि आज, कल, परसों कब मेरा यह असाइनमेंट मेरे स्टूडेंट्स को मिले। यदि मैं इसको 18 तारीख कर दूं सुबह 8 बजे, तो आप देख पा रहे हैं 8 बजे सभी स्टूडेंट्स को अपीयर हो जाएगा। फिलहाल मैं इसे स्केड्यूल नहीं करना चाहता, मैं इसे इमीडिएटली अभी असाइन करना चाहता हूं, तो मैं यहां पर इसको असाइन कर दूंगा। देखिए मैं क्लिक करने जा रहा हूं असाइन, यस, इसको असाइन किया और अब यह क्लासरूम में आप देख पाएंगे कि यह अब आप देख पा रहे हैं क्विज सॉलिड असाइन हो चुका है। आप सभी देख पा रहे होंगे इसको जी। एक बार मैं आपको स्टूडेंट्स की क्लासरूम में लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कि स्टूडेंट को यह किस प्रकार दिखेगा। यह स्टूडेंट की क्लासरूम है जहां स्ट्रीम, क्लासवर्क और पीपल ही हैं केवल। स्टूडेंट इसे इस प्रकार से देख पाएगा। आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन, स्टूडेंट की स्क्रीन है यह। जैसे ही स्टूडेंट इस पर क्लिक करेगा, इस प्रकार की एक विंडो ओपन होगी स्टूडेंट की स्क्रीन पर एंड उसको सबसे पहले इस गूगल फॉर्म को ओपन करना होगा ताकि वो इसको अटेम्प्ट कर पाए। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। जैसे ही यह ओपन होगा स्टूडेंट को अटेम्प्ट करना होगा इसको। चलिए जल्दी से स्टूडेंट इसको अटेम्प्ट कर देगा। स्टूडेंट ने अपना नाम लिख दिया, सेक्शन भी लगा दिया, आंसर भी उसने दे दिया यहाँ पर। अब नीचे स्टूडेंट क्या चाहता है कि अपनी कॉपी मिले, यदि वह चाहेगा तो वह इसको ऑन कर सकता है, उसको ईमेल में उसकी कॉपीज मिल जाएंगी। फिलहाल मैं नहीं चाहता इसको ऑन करना, स्टूडेंट इसको सबमिट करेगा। अब स्टूडेंट ने इसको सबमिट कर दिया। ज्यादातर स्टूडेंट ऐसा ही करते हैं कि वह इसको सबमिट कर देते हैं और वो सोचते हैं कि यस ये टर्न इन हो गया, बट स्टूडेंट को यहाँ पर मार्क एज डन भी करना पड़ेगा। राइट साइड में देखिए मार्क एज डन, जिससे कि यह हमें टर्न इन दिखे। जैसे ही वह इसको क्लिक करेगा मार्क एज डन करेगा, अब यह सबमिट हो जाएगा। यह सबमिट हो चुका है क्योंकि अब राइट साइड पर देखिए अनसबमिट का ऑप्शन आ रहा है। अब मैं वापस क्लासरूम में जाता हूं अपनी। देखिए मैं जैसे ही सॉलिड स्टेट पर क्लिक कर रहा हूं, अब टर्न इन वन हो चुका है और असाइंड जीरो। पहले असाइंड वन था और टर्न इन जीरो, क्योंकि बच्चा इसको सबमिट कर चुका है इसलिए अब असाइन नहीं रहा है, यह टर्न इन हो चुका है। मैं टर्न इन पर क्लिक करूंगा। जैसे ही मैंने टर्न इन पर क्लिक किया, स्टूडेंट की वह स्क्रीन पूरी मेरे सामने ओपन हुई है, जहां पर मुझे पता चल पा रहा है कि मेरी क्लास के स्टूडेंट्स ने यह टर्न इन कर दिया है और मैं अब उसको ग्रेड्स दे सकता हूं। यहां राइट हैंड साइड पर देखिए इंपोर्ट ग्रेड का एक ऑप्शन आ रहा है, मुझे इस पर क्लिक करना होगा जिससे कि स्टूडेंट को ग्रेड मिले। लेफ्ट साइड पर देखिएगा, यहां ओवरऑल ये हंड्रेड पॉइंट का दिखा रहा है इसको, लेकिन नीचे स्टूडेंट के सामने कोई भी ग्रेड उसे नहीं मिला हुआ, डैश बाय हंड्रेड, और हंड्रेड पॉइंट का तो हमने इसको क्रिएट भी नहीं किया, टू पॉइंट का ही किया। तो चलिए मैं इंपोर्ट ग्रेड पर क्लिक करता हूं और ऑटोमेटिकली जो बच्चे के नाम के सामने डैश बाय हंड्रेड है वहां पर ग्रेड्स इंपोर्ट हो जाएंगे। मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूं इस बटन पर। यस, ये ही वाला राइट साइड का इंपोर्ट ग्रेड बटन, इस पर मैंने क्लिक किया और इंपोर्ट किया। अब आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट के नाम के सामने टू बाय टू पूरे के पूरे नंबर बच्चे को प्राप्त हुए हैं, टू बाय टू पर आ चुका है। You can see how easily we can import grades of all the students. मैं वापस से क्लासरूम में जाना चाहूंगा। यहां पर क्लास वर्क में दोबारा आकर एक और चीज मैं बताना चाहूंगा आपको, मटीरियल। मटीरियल पर यदि मैं क्लिक करूं और इस बार मैं किसी और चैप्टर का यदि मटीरियल देना चाहूं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, सपोज आप अपने सब्जेक्ट के अनुसार अपने चैप्टर और टॉपिक के अनुसार टाइटल और अपने मटीरियल को डिसाइड करें। इंस्ट्रक्शन में मैं लिख दूंगा please see the materials and prepare for the upcoming class. Material में मैं टॉपिक भी क्रिएट करूंगा। यहां पर मैं टॉपिक को कैपिटल लेटर्स में लिख दूंगा इलेक्ट्रो नोट्स।
मटेरियल में हम ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक्स देते हैं जो हम ग्रेड नहीं कर रहे हैं और बच्चे को एज एक्स्ट्रा स्टडी मटेरियल्स हम प्रोवाइड करना चाहते हैं। यहाँ देखिएगा ऐड और क्रिएट का ऑप्शन है। क्रिएट के ऑप्शन में आपको बता ही चुका हूं अभी। अब जरा ऐड का ऑप्शन देखते हैं। मैं यहाँ पर ऐड पर क्लिक करता हूं। यहाँ पर Google Drive, link, file, YouTube सभी के ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं। यहां पर यदि आप देखें तो गूगल ड्राइव से आप ऑप्शन ले सकते हैं। फिलहाल मैं यूट्यूब से एक ऑप्शन देना चाहूंगा। जैसे ही मैं यूट्यूब पर क्लिक करूंगा एक विंडो पॉपअप होगी और जो भी पर्टिकुलर वीडियो मैं चाहता हूं कि यहां पर आए, मैं उसके बारे में सर्च करूंगा और उसके बारे में वो वीडियो वहां पर आ जाएगा। सर्च करने पर मैंने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री सर्च किया तो आप देख रहे हैं कितने सारे ऑप्शंस आए। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूं सबसे पहले ऑप्शन पर। आप देखिए यह बॉर्डर्स ब्लू हो जाएंगे इसके सेलेक्ट होते ही। ये देखिए अब नीचे ऐड का ऑप्शन ब्लू हो चुका है। मैं इसको ऐड करता हूं, यह वीडियो ऐड हो चुका है। यदि इस पर आप दोबारा क्लिक करें तो आप इस वीडियो को देख भी पाएंगे, लेकिन फिलहाल हमें यह नहीं देखना है तो मैं इसको वापस इसी पेज पर लाता हूं। यह तो मैंने यूट्यूब ऐड किया, यूट्यूब से एक पर्टिकुलर वीडियो। यदि मैं चाहूं तो मैं सीबीएसई की कोई नोट्स या अपने द्वारा बनाए गए कोई नोट्स या जो भी सूटेबल नोट्स मुझे लगता है अपनी क्लासरूम के लिए, मैं उनको ऐड कर सकता हूं। जैसे मुझे यहां पर लग रहा है इलेक्ट्रो एनसीईआरटी, तो मैं उसको ऐड करता हूं और अपलोड करता हूं। आप देख पा रहे हैं यह अपलोड हो गया है। इसके अलावा एक थर्ड और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा। हम जो भी दीक्षा के पोर्टल को यूज करते हैं, दीक्षा से हम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस हम यहां पर पेस्ट कर सकते हैं लाकर। कैसे, देखिए मैंने दीक्षा को यहां पर सर्च किया और इस प्रकार से यह स्क्रीन ओपन होगी। मैं दीक्षा के लिंक पर जाऊंगा और आप देखिए, आप सभी देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर दीक्षा का पोर्टल डायरेक्ट आ गया है। क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी ऑप्शंस यहां पर अवेलेबल हैं। सभी वीडियो सब्जेक्ट वाइज, कोई भी सब्जेक्ट हो, अकाउंटेंसी, बायोलॉजी, कोई भी, साइंस, मैथ्स, सभी यहां पर अवेलेबल हैं। क्लास ट्वेल्थ में मैं केमिस्ट्री के फर्स्ट पार्ट को चूज करता हूं।
मैं चाहता हूं कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर का कोई वीडियो दूं, मर्क्यूरी सेल का वीडियो, तो मैंने मर्क्यूरी सेल पर क्लिक किया और देखिए वीडियो अपलोड हुआ। अब यह वीडियो अपलोड हो चुका है। आप देख पा रहे हैं वीडियो के नीचे राइट साइड में शेयर का ऑप्शन है, यस यही वाला, और ऊपर लेफ्ट साइड में भी शेयर का ऑप्शन है, यस यही वाला। यदि मैं इसको क्लिक करूं, देखिए क्लिक करने जा रहा हूं तो लिंक शेयरिंग का ऑप्शन आएगा। मैं इस लिंक को कॉपी करूंगा, अपनी क्लासरूम में आऊंगा, फिर से मैं ऐड में जाऊंगा, लिंक पर क्लिक करूंगा। लिंक पर क्लिक करते ही ऐड लिंक का एक छोटा सा विंडो ओपन होगा, जहां मैं इस लिंक को पेस्ट कर दूंगा और ऐड लिंक वाले इस आइकन पर क्लिक करूंगा। देखिए मैं क्लिक करता हूं इसको और इसी के साथ दीक्षा का वह वीडियो जो मैं चाहता था यहां पर अपलोड हो गया है, उस पर्टिकुलर टॉपिक का जो मैं एज अ स्टूडेंट अपनी क्लास, एज अ टीचर अपने स्टूडेंट्स को उनकी क्लास में देना चाहता हूं। अब मैं यहां पर दीक्षा की वेबसाइट को बंद कर देता हूं। अब ये तीनों के तीनों जो भी मैंने यूट्यूब का ऑप्शन, पीडीएफ और दीक्षा का जो वीडियो लिंक है मैंने अपलोड किए, मैं अब इसको पोस्ट कर देता हूं। देखिए राइट साइड पे मैं इसको पोस्ट करने जा रहा हूं। इसी के साथ इलेक्ट्रो के नोट्स पोस्ट हो गए, आप देख पा रहे हैं। यस, इलेक्ट्रो के नोट्स देखना चाहेंगे, ये देखिए तीनों के तीनों नोट्स। अब मैं आपको स्टूडेंट की क्लासरूम दिखाना चाहूंगा। स्टूडेंट की क्लासरूम किस प्रकार से उसे दिख रही है, ये देखिए। अभी दिया गया इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का यह तीनों यूट्यूब, दीक्षा लिंक और पीडीएफ तीनों स्टूडेंट को मिल गए हैं। नीचे सॉलिड स्टेट का गूगल फॉर्म क्विज वह कर ही चुका है और नीचे एक सॉलिड स्टेट का असाइनमेंट भी बाकी है। यह असाइनमेंट आप देख पा रहे हैं, सॉलिड स्टेट वर्क सबमिशन जो मैंने दिया है। अब इसी के बारे में बात करूंगा मैं। Please see submit the notes of solid. आप यहां ध्यान से देखिए, असाइंड वन टर्न इन जीरो। इस समय एक बच्चे को, वानी को, जो मेरी क्लासरूम में एडेड है, यह असाइन हो चुका है, लेकिन उसने सबमिट नहीं किया है तो टर्न इन जीरो है। अब हम चलेंगे वानी की क्लास में। अब स्टूडेंट क्या करेगा? स्टूडेंट सबसे पहले इस क्वेश्चन पर क्लिक करेगा। क्लिक करते ही स्टूडेंट की विंडो पर इस प्रकार से स्क्रीन ओपन होगी। स्टूडेंट यहां पर राइट साइड में आप देख पा रहे हैं योर वर्क, यहां पर ऐड और क्रिएट पर क्लिक करेगा।
क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है इंस्ट्रक्शंस में कि please submit the notes of solid state, तो वह फ़ाइल अटैच करेगा सॉलिड स्टेट के वर्क की। वह सेलेक्ट फ़ाइल में जाएगा और यहाँ पर अपने वर्क को सबमिट करेगा इस प्रकार से और अपलोड करेगा। देखिए वर्क अपलोड हो रहा है। इस प्रकार से वर्क स्टूडेंट अपलोड कर रहा होगा और उसे यह अपलोड करना होगा। लेकिन सिर्फ़ अपलोड कर पाना ही काफ़ी नहीं, उसे इसको सबमिट भी करना होगा। किस प्रकार? देखिए, इसके अपलोड होने पर हम इसे सबमिट भी करेंगे। अब आपने देखा यह पीडीएफ राइट साइड में अपलोड हो चुकी है। यस, यही। इसके नीचे आप ऑप्शन देख रहे हैं टर्न इन का। टर्न इन यानी सबमिशन। क्या वह सबमिट कर पा रहा है? उसको इस टर्न इन पर क्लिक करना होगा। स्टूडेंट चाहे तो यहाँ पर एक प्राइवेट कमेंट भी ऐड कर सकता है कि सर लेट सबमिट किया है तो रीजन बता सकता है क्यों लेट सबमिट किया है। वह केवल आपको दिखाई देगा प्राइवेट कमेंट में। फ़िलहाल स्टूडेंट की ओर से मैं इसको टर्न इन करता हूँ। क्या turn in? Yes, turn in. अब यह सबमिट हो जाएगा वर्क। आप देख पा रहे होंगे एक बार फिर से राइट साइड पर स्टूडेंट की स्क्रीन में अनसबमिट दिखाई दे रहा है। अब एक बार हम वापस अपनी क्लास में चलते हैं। सॉलिड स्टेट वर्क सबमिशन जल्द ही वन ज़ीरो होने वाला है। यह हो गया। देखिए आपने देखा इसको वर्क वन ज़ीरो सबमिट हो चुका है। अब मैं टर्न इन पर इसको क्लिक करूँगा स्टूडेंट्स के नोट को देखने के लिए कि उसने कौन सी पीडीएफ फ़ाइल अपलोड करी है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं उसने जो पीडीएफ फ़ाइल अपलोड की है वह यहाँ आपको दिख पा रही है। कई बार स्टूडेंट सिर्फ़ सबमिट कर देते हैं और पीडीएफ फ़ाइल अपलोड नहीं कर पाते हैं, भूल जाते हैं, तो ऐसे में हमें यहाँ पर नहीं दिखेगा, नो अटैचमेंट। फ़िलहाल मैं इसको आपको बताता हूँ कैसे हम इसको चेक करेंगे। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ इसको। एक नई विंडो में यह पूरी पीडीएफ फ़ाइल ओपन हो जाएगी। उस पीडीएफ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, टर्न इन में क्लिक करने पर इस प्रकार से यह एक पीडीएफ फ़ाइल ओपन होगी। अब इसको चेक कैसे करेंगे, आप देख पा रहे हैं सॉलिड स्टेट का नोट है ये। अब सपोज मुझे अगर लग रहा है कि यहाँ पर कोई चीज मुझे अच्छी लगी तो यहाँ या कमेंट करना है तो यहाँ पर देखिए यह आइकन इस विंडो में सबसे ऊपर राइट साइड में पीडीएफ फ़ाइल में, यस ये वाला प्लस वाला, यस ऐड अ कमेंट वाला, इस पर क्लिक करेंगे। और मुझे अगर इस पूरी फ्लो चार्ट पर कमेंट करना है तो मैं इस फ्लो चार्ट को सेलेक्ट करूँगा और इमीडिएटली राइट साइड में एक विंडो पॉपअप होगी जहाँ पर मैं कमेंट दे सकता हूँ। सपोज मुझे कमेंट देना है नाइस फ्लो चार्ट, तो मैं इस पर कमेंट दे दूँगा। यदि मुझे कुछ कमी भी लग रही है तो मैं उसको भी यहाँ पर चेक कर सकता हूँ और फिर से प्लस आइकन पर क्लिक करूँगा। यहाँ एग्जाम्पल को सपोज मैं चाहता हूँ कमेंट लिखना, तो मैं लिखूँगा यहाँ पर it's good but you can give more example, और मैं इसको कमेंट कर दूँगा। स्टूडेंट को पूरी की पूरी पीडीएफ फाइल चेक करने के बाद में मैं यहाँ रिटर्न भी कर सकता हूँ। राइट साइड पर देखिएगा, वही नाइन डॉट के ऐप लॉन्चर के नीचे, यस, यहाँ पर आप ब्लू कलर का बटन देख पा रहे हैं, यही वाला रिटर्न का, यस ये वाला। यदि मैं इस पर क्लिक कर दूँ तो यह रिटर्न हो जाएगा स्टूडेंट के पास। चलिए इसको रिटर्न करते हैं स्टूडेंट को। मैं इस पे ग्रेड नहीं देना चाहता, मैं सिर्फ रिटर्न कर रहा हूँ। देखिए मैंने रिटर्न किया और यह रिटर्न हो चुका है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस समय तो यहाँ पर मैं राइट का निशान नहीं लगा सकता, रॉन्ग या राइट नहीं कर पाऊँगा, लेकिन मोबाइल में या टैब में आप इसको राइट भी कर सकते हैं, जो यहाँ पर ऑप्शन इस समय अवेलेबल नहीं है, लेकिन कुछ ही वक्त में गूगल इसको भी अवेलेबल कराने वाला है। तो चलिए इस प्रकार से हम कॉपी चेक करेंगे, ये भी हमने देखा। मैं अब इसको क्लोज करता हूँ, वापस अपनी क्लासरूम में जाता हूँ। मैं वापस क्लासरूम में आ गया। एक और चीज के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर, यहाँ देखिए स्ट्रीम में ही राइट साइड पे देखिए, यहाँ ये रीयूज पोस्ट का आपको एक डबल हेडेड एरो दिखाई दे रहे हैं, दो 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 एरो दिख रहे हैं, यस यही वाले। इन पर आपको क्लिक करना है, रीयूज पोस्ट का है यह आइकन। जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे यहाँ पर एक विंडो पॉपअप होगी और मैं जिस भी क्लास में चाहूँ मैं अपने द्वारा दिया गया कोई भी वर्क स्टूडेंट्स को असाइन कर सकता हूँ। यदि कोई क्विज असाइनमेंट है उसको मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ और रीयूज कर सकता हूँ दोबारा से, लेकिन फिलहाल मैं रीयूज नहीं करना चाहता तो मैं इसको यहीं पर छोड़ता हूँ। तो हमने क्लास वर्क में क्या-क्या जाना, हमने क्लास वर्क में असाइनमेंट्स के बारे में जाना, डॉक, स्लाइड्स, हमने किस प्रकार से क्विज असाइनमेंट में गूगल फॉर्म बनाए यह भी जाना, हमने मटेरियल्स के बारे में जाना, कैसे दीक्षा का लिंक हम अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब या कोई भी पीडीएफ फाइल नोट्स के फॉर्म में, और किस प्रकार से स्टूडेंट उसे सबमिट कर सकता है स्टूडेंट की क्लास में जाकर हमने वह भी जाना, कॉपी भी चेक करके देखी। अब मैं बात करना चाहूँगा अटेंडेंस के बारे में, किस प्रकार आप अटेंडेंस ले सकते हैं। वापस से मैं क्लासरूम में आता हूँ, मैं यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करूँगा, यस यही वाला वापस क्रिएट का बटन। यहाँ पर मैं क्वेश्चन पर जाऊँगा, इस समय मैं क्लासरूम के अंदर अटेंडेंस के बारे में बता पा रहा हूं। क्वेश्चन में मैं लिखूंगा attendance of 16th June 2020। वापस से मैं क्लासरूम में आना चाहूंगा, मुझे लगा शायद कोई कुछ कह रहा है। वापस इंस्ट्रक्शंस में आते हैं। इंस्ट्रक्शंस में मैं लिखूंगा प्लीज गिव your attendance या please provide your attendance for today, answer yes और no. If no please specify reason. आप सोच रहे होंगे कि क्यों मैंने नो पे रीजन बोला है और येस और नो के क्यों ऑप्शन है। मैं इसे मल्टीपल चॉइस बनाता हूं। सबसे पहले येस का ऑप्शन देता हूं। राइट साइड पर देख रहे हैं आप ये ऑप्शन, यहां पर ऑप्शन है, या तो शॉर्ट आंसर बना सकते हैं या मल्टीपल चॉइस। क्वेश्चन में मैं इसको मल्टीपल चॉइस बनाता हूं। तो यहां पर मैंने इसको बनाया येस और नो। एक बार फिर से मैं टॉपिक क्रिएट कर देता हूं अटेंडेंस का, कैपिटल लेटर में कर देते हैं। चलिए इसको ड्यू डेट, ड्यू डेट के लिए मैं चाहूंगा, चलिए सपोज अगर आज दे रहा हूं तो मैं चलिए आज की ही ड्यू डेट दे देता हूं मिडनाइट तक की। और मैं इस क्वेश्चन को यहां पर राइट हैंड साइड पर देखिए आस्क का आइकन ब्लू कलर में, क्योंकि क्वेश्चन है तो I will ask, so I am going to submit this button ask. मैं इस बटन को दबाता हूं और इस प्रकार से यह अटेंडेंस का क्वेश्चन क्रिएट हो गया। आप देख पा रहे हैं इसको 0 and 1, 1 assigned, 0 turn in. एक ही स्टूडेंट है, उसको यह असाइंड हो चुका है, उसने सबमिट नहीं किया है इसलिए टर्न इन 0। चलिए स्टूडेंट की क्लासरूम में चलते हैं, एक बार देखते हैं स्टूडेंट इसे कैसे करेगा। वापस से स्टूडेंट की क्लासरूम में आ गया हूं मैं और स्टूडेंट की स्ट्रीम पर हैं हम। क्वेश्चंस पोस्ट हो चुका है, मेरा क्वेश्चन यहां पर है, ये रहा अटेंडेंस वाला। स्टूडेंट इस पर क्लिक करेगा और फिर से एक विंडो ओपन होगी। मैंने येस और नो के ऑप्शन इसलिए दिए क्योंकि सपोज वानी के पिताजी अगर दिन में वर्क करते हैं और उसके पास मोबाइल नहीं है और मैं क्लासरूम में दिन में कुछ करा रहा हूं और वह नहीं आ सकती, तो नो किया जा सकता है इसको बाद में, और वह प्राइवेट कमेंट में ऐड कर देगी कि सर या मैम या respected teacher, my father is working during day So I could not be present. आप देख पा रहे हैं कोई इंटरनेट कनेक्शन का भी इशू हो सकता है, वह भी लिख सकता है बच्चा यहाँ पर प्राइवेट कमेंट में और इसको पोस्ट कर देगा। आपको रीजन बच्चा इस प्रकार से प्राइवेटली कमेंट करके बता सकता है और नो को टर्न इन करेगा। चलिए इसको सबमिट करते हैं। स्टूडेंट ने इसको सबमिट कर दिया है। आइए वापस अपनी क्लास में आते हैं। यह देखिए वन एंड जीरो हो गया है, अब टर्न इन वन हो गया है। चलिए एक बार टर्न इन पर क्लिक करते हैं। मैं अटेंडेंस को वापस अटेंडेंस की जगह ले जाता हूं जरा। हम्म, टर्न इन, मैं वानी के नाम पर क्लिक करूंगा। जैसे ही क्लिक करूंगा आप देखिए वानी का आंसर मुझे दिखाई दे रहा है नो, और नीचे मुझे वह प्राइवेट कमेंट भी दिख रहा है, respected teacher, my father is working during day so I could not be present. बच्चा यहां पर अपना रीजन भी आपको प्राइवेटली बता पा रहा है जो कि सिर्फ आप देख सकते हैं। मैं वापस से अपनी क्लासरूम में आना चाहूंगा। इस प्रकार से हमने देखा कि अटेंडेंस का यह पहला तरीका था। दूसरे तरीके में हम क्या कर सकते हैं, क्रिएट में जाके असाइनमेंट में मैं कोई एक गूगल फॉर्म भी क्रिएट कर सकता हूं। यहाँ पे जहां पे मैं नाम बच्चे का, उसका सेक्शन और are you present in the class, yes और नो, और नो में कोई रीजन लिखने के लिए दे सकता हूं। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता चुका हूं गूगल फॉर्म, तो मैं इसमें ज्यादा आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा। मैं वापस से आता हूं यहां पर। मैंने अब आपको दो तरीके बताए गूगल क्लास के अंदर कैसे आप अटेंडेंस कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन के थ्रू, और हाँ आप क्वेश्चन को रीपोस्ट भी कर सकते हैं अटेंडेंस वाले को, ठीक वैसे ही जैसा मैंने अभी आपको बताया। आप स्ट्रीम में जाके इस रीपोस्ट वाले आइकन पर क्लिक करके वापस से अपनी क्लास में जो अटेंडेंस आपने दी है इनको सेलेक्ट करके दोबारा से अपनी इस अटेंडेंस को दे सकते हैं फ्यूचर में। अब अटेंडेंस के दो तरीके हुए। इसके बाद में मैं आपको बताना चाहूंगा गूगल कैलेंडर में कैसे अपनी क्लास को स्केड्यूल करना है। आप क्लास वर्क पर आते हैं, राइट साइड पर देखिए Google calendar, meet and class drive folder, यह तीन ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे। मैं गूगल कैलेंडर पर क्लिक करूंगा और गूगल कैलेंडर ओपन हो जाएगा। यह देखिए, this is my Google calendar. आप यहां पर देख पा रहे हैं ऑलरेडी एक हमारा सेशन चल रहा है जिसकी ब्लू टाइमलाइन आप देख पा रहे हैं यहां पर, G suite training KV Tagore garden जो मैंने स्केड्यूल की थी। चलिए अब देखते हैं हम कैसे किसी भी क्लास को स्केड्यूल कर सकते हैं। सपोज मैं 1 जुलाई को क्लास स्केड्यूल करना चाहता हूं। मैंने 1 जुलाई को क्लिक किया, 10 बजे एक क्लास स्केड्यूल्ड है। चलिए मैं 1 बजे एक क्लास को स्केड्यूल करता हूं। मैंने यहां देख रहे हैं आप 1 जुलाई पर 1 और 2 बजे के बीच में मुझे बस आइकन लाना है और क्लिक करना है। मैं क्लिक करता हूं, देखिए क्लिक हो गया और एक विंडो ओपन हो जाएगी। अब मैं यहाँ पर ऐड क्लास कर सकता हूँ। मैं ऐड करता हूँ, चलिए डाउट क्लास और सपोज़ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। तो मैं यहाँ पर डाउट क्लास फॉर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री लिखूँगा हेडिंग। यहाँ पर देखिए icon blue add Google Meet video conferencing. पहले मुझे गूगल मीट वीडियो कॉन्फ्रेंस का लिंक जनरेट करना होगा, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और लिंक जनरेट हो जाएगा। यह देखिए 250 पार्टिसिपेंट्स तक एक बार में इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके ऊपर ऐड गेस्ट का यह ऑप्शन है। यहाँ पर मैं चाहूँ तो स्टूडेंट को ऐड कर सकता हूँ। देखिए मैं स्टूडेंट को ऐड करके दिखाता हूँ आपको। Vani dot five six seven eight at the rate K V S R O Delhi dot in और जैसे ही मैं एंटर दबाऊँगा अब इसका ईमेल भी यहाँ पर ऐड हो गया है। मेरे स्टूडेंट्स के सभी ईमेल्स को मैं यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ और उनको पर्सनली उनकी ईमेल पर इस क्लास का इनविटेशन चला जाएगा। एज अ प्रूफ हमारे पास होगा और बच्चों के पास एज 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 एन इंफॉर्मेशन होगा आपकी क्लास के इंटीमेशन का कि आपने जो भी क्लास स्केड्यूल की है वह कब किस तारीख को है, उसके बारे में बच्चे के पास पूरी इंफॉर्मेशन उसके ईमेल में पहुँच जाएगी। चलिए मैं इसको सेव करता हूँ। यहाँ राइट साइड पर देखिए नीचे सेव पर, यस यही वाला बटन मैं इस पर क्लिक करता हूँ। Would you like to send invitation emails to Google Calendar guest? Yes, I would like to. So I am going to send. अब यह सेंड हो चुका है, बन चुका है, स्केड्यूल हो चुकी है मेरी क्लास। मैं इस पर दोबारा यदि क्लिक करूँ तो देखिए फिर से विंडो पॉपअप होती है। यहाँ पर मुझे पूरी इंफॉर्मेशन दिख पा रही है। ये जो ज्वाइन विद गूगल मीट का ब्लू आइकन है, इसके सामने देखिए कॉपी का ऑप्शन है। मैं इसको कॉपी कर सकता हूँ और कहीं भी अपने क्लासरूम में, किसी भी क्लासरूम में मैं इसको पेस्ट कर सकता हूँ, व्हाट्सएप में भी पेस्ट कर सकता हूँ। यूजुअली मैं पर्सनली अवॉइड करता हूँ क्लासरूम के व्हाट्सएप में पेस्ट करना, क्योंकि फिर बच्चों को आदत होती है कि वो व्हाट्सएप में ही कोशिश करते हैं चीजों को अवेलेबल कराने की। तो हमें कोशिश करनी है क्लासरूम में बच्चा इन चीजों को अवेलेबल करे, क्लासरूम से ही इन चीजों को पिकअप करे। तो मैं इसको अब क्लोज करता हूं। इस प्रकार से आपने यह देखा कि कैसे हम स्केड्यूल कर सकते हैं। मैं वानी यानी कि स्टूडेंट के ईमेल में आपको दिखाना चाहूँगा कैसे रिक्वेस्ट आया। तो मैं यहाँ पर इसे रिफ्रेश करता हूं। यह देखिए सबसे ऊपर invitation doubt class for electrochemistry, देख पा रहे हैं आप। मैं इसको लगता है किसी ने अनम्यूट किया है, मैं इनको म्यूट कर देता हूं।
अब हम स्टूडेंट के ईमेल में आते हैं और इस डाउट क्लास के ईमेल को ओपन करते हैं। जब भी स्टूडेंट ईमेल को ओपन करेगा तो इस प्रकार से एक इनविटेशन स्टूडेंट को दिखाई देगा। देखिए आप, एक जुलाई की डाउट क्लास फॉर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का पूरा एक इनविटेशन स्टूडेंट को मिल चुका है, जहाँ पर उसे ज्वाइनिंग इन्फो भी मिली हुई है और पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन उसके पास अवेलेबल है। अब स्टूडेंट यहाँ पर क्लिक कर सकता है। चलिए मैं मे बी पर क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि उसके फादर वर्क करते हैं दिन में। तो चलिए, जैसा मैंने आपको रीजन बताया, मे बी पे क्लिक कर दिया। ये ऑप्शन भी हमें पता चल जाएगा। मैं इनबॉक्स में आया, वापस अपनी क्लासरूम में आता हूँ। इस प्रकार हमने देखा कि कैसे गूगल कैलेंडर से हम स्केड्यूल कर सकते हैं अपनी क्लास को। एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताना चाहूँगा, पीपल पर आते हैं। यहाँ आप देख पा रहे हैं स्टूडेंट्स का नाम, एक स्टूडेंट वानी यहाँ पर ऑलरेडी अवेलेबल है। यहाँ एक्शन का जो ये है लाइटली दिख रहा एक स्क्वायर कॉलम है बटन का, इसके सामने के चेकबॉक्स में यदि मैं क्लिक कर दूँ इस प्रकार, देखिएगा राइट टिक लग चुका है ब्लू कलर में। सभी स्टूडेंट्स को मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ और यदि कोई भी अननोन स्टूडेंट या अनवेरीफाइड यूजर या बाहर की ईमेल से कोई भी स्टूडेंट गलती से ऐड हुआ है तो वह मुझे सबसे पहले ऊपर यहाँ दिखाई देगा। उनको मैं इस प्रकार से सेलेक्ट करके रिमूव कर सकता हूँ। कैसे? एक्शंस पर क्लिक करूँगा सेलेक्ट करने के बाद चेक बॉक्स से ईमेल का ऑप्शन आएगा, रिमूव का ऑप्शन आएगा और म्यूट का ऑप्शन आएगा। मैं ईमेल कर सकता हूँ, रिमूव कर सकता हूँ। कोई भी अनस्पेसिफाइड यूजर या अननोन स्टूडेंट अगर है तो मैं उसको बड़ी ही आसानी से सिलेक्ट करके रिमूव कर सकता हूँ। हमारी पूरी कोशिश 100% यही होनी चाहिए कि सभी स्टूडेंट्स अपने KVS RO के ही ईमेल से क्लासरूम को ज्वाइन करें। यदि कोई अनस्पेसिफाइड यूजर है तो उसको रिमूव करना होगा। म्यूट का ऑप्शन भी आपको दिख रहा है। यदि मैं म्यूट पर क्लिक करूँ इस प्रकार से तो यह एक बहुत इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पर आप जैसा देख पा रहे हैं स्क्रीन पर स्टूडेंट अपना वर्क सबमिट कर पाएँगे लेकिन किसी दूसरे का वर्क देख नहीं पाएँगे। अपने क्लासमेट्स के वर्क को देख नहीं पाएँगे तो रिप्लाई भी नहीं कर पाएँगे और कोई कमेंट या पोस्ट भी नहीं कर पाएँगे। इसका यूज हम टेस्ट के लिए कर सकते हैं। यदि कोई एक या दो क्वेश्चन या पाँच छह क्वेश्चन आप देना चाहें और आप चाहते हैं केवल आपके स्टूडेंट्स को इंडिविजुअली दिखे, कोई दूसरा उनके आंसर्स को ना देखे, तो आप सभी को म्यूट कर सकते हैं टेस्ट से पहले। फिलहाल मैं इसको म्यूट नहीं करना चाहता तो मैं कैंसिल करता हूँ।
मैंने कैंसिल किया। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि किस प्रकार एक गूगल मीट को मैं स्टार्ट कर सकता हूँ। मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था कि यह गूगल मीट का एक लिंक हम जनरेट करते हैं। इस लिंक की खास बात यह है कि आप जब भी अपने स्टूडेंट्स को बताएँगे कि यदि मैं दोपहर को एक बजे क्लास लेने जा रहा हूँ तो सभी स्टूडेंट्स इस लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं क्लिक करके। लेकिन क्लास तब तक स्टार्ट नहीं होगी जब तक आप स्टार्ट नहीं करेंगे। सो, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तभी स्टार्ट होगी क्लास और स्टूडेंट्स तब आ पाएँगे। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। आप देखिए स्क्रीन जनरेट होने जा रही है। कैमरा ऑफ़ किया मैंने। ज्वाइन कर रहा हूँ मैं राइट साइड पे आइकन देख रहे हैं ज्वाइन now and present के। इस समय हम देख रहे हैं गूगल मीट को कैसे प्रेजेंट करना है। ज्वाइन नाउ पर क्लिक करूँगा और इसी के साथ मैंने ज्वाइन कर लिया, एक विंडो पॉपअप हुई। जैसे ही इस विंडो पर मैं कॉपी ज्वाइनिंग इन्फो पर क्लिक करूँगा, इन्फो कॉपी हो जाएगी एंड मैं इस कॉपीड इंफॉर्मेशन को कहीं भी पेस्ट कर सकता हूँ, अपनी क्लासरूम में, अपनी व्हाट्सएप पर, बच्चों की नीड पर या अपनी नीड पर। मैं अब आपको बताना चाहूँगा कि किस प्रकार हम रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। राइट हैंड साइड पर देखिए, मोर ऑप्शंस के तीन ये आइकन देख रहे हैं आप, कबाब आइकन। यस, ये जो तीन डॉट हैं, इन तीन डॉट वाले आइकन पर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, ऊपर एक पूरी विंडो पॉपअप हुई, सेटिंग से लेकर report a problem full screen तक की। सबसे ऊपर रिकॉर्ड मीटिंग का ऑप्शन है। जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा, आस्क फॉर कंसेंट आएगा। इसको जैसे ही मैं एक्सेप्ट करूँगा, मीटिंग रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी और रेड कलर का ठीक वैसा ही आइकन आएगा जैसा कि मेरी स्क्रीन पर इस समय मेन स्क्रीन पर चल पा रहा है और हमारी यह पूरी की पूरी आज की ट्रेनिंग रिकॉर्ड हो रही है। मैं इसको डिक्लाइन करता हूँ फ़िलहाल के लिए। अपनी स्क्रीन को प्रेजेंट करने के लिए नीचे राइट साइड पर देखिए, प्रेजेंट नाउ का एक आपको आइकन दिख रहा है, ये वाला, this one, please see right hand side नीचे, यस ये वाला। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं आपको, your entire screen, a window, a Chrome tab. मैं यदि योर एंटायर स्क्रीन को क्लिक करूँ, जो कि मैंने अभी ऑलरेडी किया हुआ है, मेरी पूरी एंटायर स्क्रीन को मैं सेलेक्ट करूँ तो शेयर का ऑप्शन ब्लू हो जाएगा, मैं शेयर कर सकता हूँ। इसके अलावा विंडो का ऑप्शन होगा, यदि मैं विंडो पर क्लिक करूँ तो जितनी भी विंडोज ओपन है वो सभी विंडो आ जाएँगी। मैं जिस भी पर्टिकुलर विंडो को चाहूँ मैं सेलेक्ट करके शेयर कर सकता हूँ।
यदि मैं चाहूँ तो इतनी सारी गूगल क्रोम के टैब जो आप देख पा रहे हैं, किसी भी एक टैब को सेलेक्ट करके मैं उसको शेयर कर सकता हूँ। इस तरह मैं अपनी स्क्रीन को प्रेजेंट कर सकता हूँ, रिकॉर्ड कर सकता हूँ। और अटेंडेंस का एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारे पास क्वेश्चन होता है कि अटेंडेंस कैसे लें। तो अटेंडेंस के लिए मैं चाहूँगा कि हम फिर से गूगल का टैब यह पेज खोलें। यहाँ पर हम गूगल क्रोम स्टोर पे जाएँगे। क्रोम वेब स्टोर पे जैसे ही गए, यह क्रोम वेब स्टोर है। यहाँ पर हम सर्च करेंगे गूगल मीट अटेंडेंस। आप गूगल मीट अटेंडेंस देख पा रहे हैं सबसे ऊपर, नीचे भी आपको दो दिख रहे होंगे, लेकिन ये राइट क्लिक वाला जो ब्लू कलर, ये ग्रीन कलर का आइकन है, हमें इसको क्लिक करना है यहाँ पर, जहाँ आपको रेटेड दिख रहा है। यहाँ पर एक्चुअली जैसे नीचे लिखा है ऐड टू क्रोम, दोनों में ऐसे ही आपको पहली बार में ऐड टू क्रोम लिखा आएगा। आपको उस पर क्लिक करना है और एक्सटेंशन को ऐड कर लेना है। These are Google extensions. Extensions मतलब हमें हेल्प करने वाली हेल्पफुल सभी एक्स्ट्रा एड ऑन्स, तो आप इसको ऐड कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसको ऐड करेंगे तो आप यहाँ पर राइट हैंड साइड पर देखिए स्क्रीन पर, मैं वापस आपकी स्क्रीन पर आता हूँ। यहाँ राइट हैंड साइड पर देखिए ऊपर, ये आपको दिख रहा है ग्रीन कलर का टिक मार्क। मैं ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ और इंस्टॉल करने के कारण आपको ऊपर यह राइट पूरा टिक लगा हुआ ग्रीन कलर में दिख रहा होगा। एक्सटेंशन सब यहाँ दिखाई देती हैं। तो ये जो ग्रीन टिक है ये है गूगल मीट अटेंडेंस। नीचे यहाँ पर यदि आप देखें तो यहाँ पर भी ये ग्रीन टिक दिखाई देगा आपको, और इसके कारण एक विंडो ये आपको हमेशा दिखाई देगी। ये देखिए विंडो, मैं इसको मिडिल में ले आता हूँ। यहाँ पर सबकी अटेंडेंस मौजूद होंगी, जितने भी टीचर्स इस समय हैं उनकी अटेंडेंस मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। सभी स्टूडेंट्स की ऑटोमेटिकली अटेंडेंस आपको मिल जाएगी, आपको मैन्युअली करने की अटेंडेंस कोई आवश्यकता नहीं है। खास बात यह है कि आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। कैसे? ऊपर वाले जो बॉर्डर है इसमें कॉर्नर के दो आइकन हैं, save attendance as CSV file and save attendance to an HTML file. मैं इसे सीएसवी फाइल के तौर पर डाउनलोड करता हूँ, आपको दिखाना चाहूँगा अटेंडेंस।
देखिए सभी टीचर्स के नाम के सामने उनका टाइमिंग आ गया है, किस टाइम पे किसने ज्वाइन किया। ठीक ऐसे ही आप सभी स्टूडेंट्स को अटेंडेंस शो कर सकते हैं। मैं इसको क्लोज करूँगा, वापस से आएँगे अपनी क्लास में। और एज अ टीचर जब भी आप गूगल मीट को प्रेजेंट करेंगे तो जैसे मैंने शुरुआत में कहा, आपको सबसे पहले अपनी स्क्रीन को पिन कराना होगा सभी स्टूडेंट्स से। एक बार फिर आप सभी स्टूडेंट्स को बोलेंगे कि स्टूडेंट्स राइट साइड में मेरे नाम के सामने एज सुन एज आपने अपनी स्क्रीन को शेयर किया, आप उन्हें बोलेंगे कि आपके नाम के सामने जहाँ प्रेजेंटेशन लिखा हुआ है वो उसको क्लिक करें और पिन कर लें। पिन करने के बाद वो आपकी स्क्रीन को देख पाएँगे बिना किसी इंटरप्शन। और उसके बाद ये सब चीजें जो मैंने आपको बताई, सभी टेक्निक्स, आप इसको यूज करेंगे और पूरी क्लास को डिलीवर करेंगे। क्लास कंप्लीट होने के बाद में स्टूडेंट्स के जब जाने का वक्त होगा, एज अ टीचर हमें सबसे लास्ट में जाना होगा, क्योंकि यदि हम निकल जाते हैं एज अ टीचर तब भी स्टूडेंट्स पीछे हमारी क्लासरूम में मौजूद होंगे। तो क्लासरूम में स्टूडेंट्स वहाँ पर मौजूद हैं, सभी को बाहर निकालने और भेजने के बाद में ही एज अ टीचर यह मेरा दायित्व है कि मैं आखिरी में अपनी क्लास को लीव करूँ। आप राइट हैंड साइड पर क्लिक करके यह जो ऑप्शन होता है देख पा रहे हैं आप राइट हैंड साइड में, जैसा मैंने अखिलेश जी के नाम के सामने क्लिक किया हुआ है, सबसे पहला आइकन है रिमूव फ्रॉम मीटिंग। यदि मैं इसको क्लिक करूँगा तो मैं इनको रिमूव कर पाऊँगा। इस प्रकार से आप सभी स्टूडेंट्स को रिमूव कर सकते हैं अपनी क्लास के समाप्त होने पर, एंड होने पर। As soon as your class gets ended, you can remove the students. First of all, you can request the students that they can patiently, slowly, gradually leave your class. Even if there are some students जो आपकी क्लास को नहीं छोड़ रहे हैं, then you can remove them manually. यहां पर आज का यह सेशन समाप्त होता है। आज की सारी सूचनाएँ और सभी इंफॉर्मेशन जो हमें आपको देनी थी वह हो गई हैं। आप सभी ने इतना पेशेंटली सुना, एक घंटे से ज्यादा वक्त हो गया, इसके लिए मैं आप सभी शिक्षकों का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। और अब मैं क्वेरीज का सेशन लेना चाहूँगा। यदि आप में से किसी भी शिक्षक की कोई क्वेरी हो तो प्लीज वह अपने आप को अनम्यूट कर सकता है और क्वेरी पूछ सकता है।
विनय सर,
हाँ जी मैम।
अ, ये जो आप फीचर कह रहे हैं अटेंडेंस का, is it available for all the scheduled classes as well?
Yes ma'am, absolutely ma'am.
जो आप टिक का फीचर कह रहे हैं वो सिर्फ गूगल मीट में चलेगा या क्लास में बच्चा आता है तो भी उसकी ऑटोमेटिक अटेंडेंस टाइम स्टैम्प के साथ आ जाएगी?
ये तो मैम जो क्लासरूम होगा, क्लासरूम में अटेंडेंस के लिए यह एक्सटेंशन हम ऐड नहीं कर पाएँगे, यह केवल गूगल अटेंडेंस में है।
हम्म, अच्छा।
क्लासरूम में मैंने दो ऑप्शन बताए थे मैम शुरुआत में, क्वेश्चन वाला और गूगल फॉर्म वाला, फिलहाल हम उनको यूज कर सकते हैं मैम।
अच्छा। बट उसमें कोई जेन्युइनिटी नहीं है ना, अगर बच्चे ने अटेंड नहीं भी किए वो यस कर देता है, then what can we do? उसमें कोई टाइम स्टैम्प नहीं है उसके लॉगिंग इन की, लॉगिंग आउट की।
यस I agree, लेकिन वहाँ पर हमें बच्चे का पूरा रीजन पता चल सकता है, क्योंकि यदि बच्चे को
वो तो अगर वो जेन्युइन होगा तभी पता चलेगा ना, जो बच्चा हाइड ही करना चाहता है उसमें क्या कर सकते हैं फिर?
मैम वो चीज तो हमारे हाथ में नहीं होगी, बिल्कुल आपका क्वेश्चन जायज है, लेकिन फिलहाल अटेंडेंस के लिए हमारे पास वो दो ऑप्शन है। हम चाहें तो अपने अकॉर्डिंग, हमारी नीड के अकॉर्डिंग गूगल फॉर्म भी बना के दे सकते हैं, बट फिलहाल
मतलब रिस्पॉन्स कंपलसरी कर दें किसी एक भी चीज में तो वो अपने आप टाइम स्टैम्प आ जाएगी, है ना?
मैम टाइम टाइम का ऑप्शन नहीं है मैम वहाँ पर फिलहाल। हाँ ये
नहीं, इन केस असाइनमेंट में कोई सबमिशन एंट्री, कोई भी एंट्री अगर हम कंपलसरी कर देते हैं, मतलब एक भी एंट्री आ गई तो अटेंडेंस है।
हाँ जी मैम ये भी कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए हम क्वेश्चन वाला मेथड बताना चाह रहे थे, क्योंकि वहाँ पर हम थोड़ा स्टूडेंट्स को ऑप्शन दे पाते हैं कि वो हमें अपनी समस्या भी बता पाए।
हम्म हम्म। हम्म, चलो ठीक।
एज अ टीचर यह जानना भी जरूरी है मैम कि आ, हो सकता है किसी बच्चे की जेन्युइन प्रॉब्लम हो और वह केवल एब्सेंट उसकी लग जाए बिना टीचर को पता चले उसकी प्रॉब्लम, तो थोड़ा उसके लिए वो हमने बताया है।
हम्म हम्म।
एंड यस मैम, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है।
बहुत पेशेंसली आपने हैंडल किया, एक एक चीज बताई, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। <laughs> Thank you so much.
Thank you so much,
Okay.
thank you ma'am.
Hello. हाँ विनय सर।
हाँ जी। जी नितिन सर।
हाँ नितिन बोल रहा हूँ।
जी नितिन सर।
हाँ सर ये अ, सर ये अभी हमारे पीछे टीचर्स ने कुछ वीडियो चलाया था और उन्होंने मोबाइल का इस्तेमाल किया था। अभी तो हम लैपटॉप का इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी।
लैपटॉप से अगर हम कोई वीडियो प्ले करते हैं तो उसकी साउंड बच्चों तक पहुँच रही है, लेकिन अगर हम मोबाइल पर प्ले कर रहे हैं तो वो साउंड बच्चों तक नहीं पहुँच रही।
जी।
मतलब थर्ड पार्टी साउंड हो गई एक तरीके से, मतलब वीडियो में जो साउंड प्ले हो रही है, जो हमारी साउंड है वो तो पहुँच रही है, लेकिन जो वीडियो में साउंड प्ले हो रही है वो नहीं पहुँच रही है।
जी।
तो अ, क्या रीजन हो है, कुछ पता है इसके बारे में?
जी। सर मैं आपका ये क्वेरी नोट डाउन कर लेता हूँ। फिलहाल इस क्वेरीज के बारे में मुझे तो ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुई है सर, मैं आपको पर्सनली बताऊँ, मैं ज़्यादातर मोबाइल ही यूज़ करता हूँ और मैंने अब तक जो भी वीडियो चलाए हैं किसी भी स्टूडेंट ने मुझे तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं बताई है सर।
अच्छा।
तो मैं आपकी इस क्वेरी को ज़रूर फॉरवर्ड करूँगा and I will come back to you and for sure मैं इस क्वेरी को बताऊँगा। लेकिन क्योंकि मैंने पर्सनली फेस नहीं किया है सर प्रॉब्लम को, तो मैं आपको कैसे बता पाऊँ ये।
हाँ ठीक है।
नितिन सर।
अभी यहाँ पर प्राइमरी टीचर्स हैं जो अ, अगर उन्होंने जो ये महसूस किया है तो वो ज्यादा बेहतर से बता कि ये क्वेरी उन्हीं की तरफ से है।
जी जी। जी। जी, तो इसमें मैं एक चीज आपको बताता हूँ, यदि इस तरह का कोई टेक्निकल इशू है या कोई भी आपको लग रहा है तो मैं चैट में एक ईमेल दे रहा हूँ सर, इस वाले ईमेल पर आप अपनी इस क्वेरी को बता सकते हैं। ईमेल है support at the rate of K V S R O Delhi dot in.
अच्छा।
देखिए मैंने ईमेल को अभी जस्ट मैसेज किया है चैट बॉक्स में, तो आप इस पर भी ईमेल करके अपनी इस तरह की किसी भी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं।
हम्म मिल गया।
यह हमारा आरओ का ईमेल है, तो इस पर आप बता सकते हैं। बाकी नितिन सर पर्सनली मैंने ऑब्जर्व किया है कि मैंने जब भी कोई यूट्यूब का वीडियो चलाया बच्चों को सुनाई दिया है, थोड़ा मतलब बच्चों ने कंप्लेन तो नहीं की मुझे।
अच्छा ये अभी हाँ अच्छा ठीक है सर, देखते हैं एक बार और ट्राई करेंगे। एक्चुअली क्या हुआ,
नहीं सर, मैं बाकी आपके इस क्वेश्चन को ज़रूर बताऊँ।
Nitin sir, Nitin sir, may I add? Nitin sir, may I add?
हाँ हाँ बताइए मैडम, बताइए आप बताइए।
Uh, the problem is during the Google Meet, while mate- uh, posting the material, this is not coming. Video is going and voice is playing well. But during the, when we are teaching in Google Meet, then there is a problem, sir.
तो मैम आप, तो मैम गूगल मीट में आप, जी मैम, जी सर बोलिए सर।
तो वी हाँ गूगल मीट का ही डिस्कशन कर रहे हैं मैडम ना, क्लासरूम का नहीं अभी यहाँ बात कर रहे हैं, गूगल गूगल मीट का ही डिस्कशन कर रहे हैं कि जब आप लाइव
Uh, exactly. Uh,
मैं इस चीज़ को ज़रूर, मैं ज़रूर इस चीज़ को सपोर्ट टीम के पास लेके जाऊंगा एंड फॉर श्योर आपके इस क्वेरी को मैंने नोट डाउन किया है एंड uh, सही चैनल के थ्रू आप तक इसकी क्वेरी मैं अवश्य पहुंचाऊंगा for sure.
क्लास प्रेजेंट। ठीक है sir, thank you.
Thank you so much sir.
और हम्म, ठीक है, thank you.
Thank you, sir.
Thank you sir, thank you ma'am. यदि किसी और टीचर की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ आप बताएं।
Uh, thank you, Vinay ji. Uh, you explained all the points uh, very nicely.
Thank you sir, thank you so much sir,
On behalf of all of my staff, I congratulate and uh, thanks you again. Thank you very much.
thank you so much sir, thank you sir.
Hello Vinay sir.
Ji sir, Vishal sir कहिए।
Vinay sir, I would like to ask one question. I am saying that ये सारे ऑप्शन जो है वो मोबाइल में भी आएंगे गूगल मीट में हमारे पास?
सर कौन सा वाला ऑप्शन आप?
ये गूगल क्लासरूम के थ्रू, गूगल क्लासरूम के थ्रू जो भी आपने बताया वो सारा मोबाइल के थ्रू करेंगे तो भी आएगा ऑप्शंस?
सर सारी चीज़ें तो नहीं होंगी सर, जैसा कि मैंने बताया कि मैंने चेकिंग करते वक्त आपको बताया था कि मोबाइल में एक चीज़ एक्स्ट्रा है, वहाँ पर आप राइट लगा सकते हैं, क्रॉस लगा सकते हैं, मतलब चेक कर सकते हैं कॉपी को, लेकिन आप लैपटॉप पे नहीं कर पाएंगे वो चीज़। ठीक वैसे ही अभी जैसा कुमुद मैम ने क्वेश्चन पूछा था, आ, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था कि क्या ये अटेंडेंस हम गूगल क्लासरूम में ले पाएंगे, तो गूगल मीट के वक्त जो यह एक्सटेंशन आप यूज करते हैं गूगल मीट अटेंडेंस, यह आपके क्लासरूम में अवेलेबल नहीं है और मोबाइल में भी
जी जी वही, क्योंकि मोबाइल में हाँ नहीं हो पा रहा।
ये फिलहाल लैपटॉप में है। फ्यूचर में हो सकता है कि गूगल अपनी इन सुविधाओं को बढ़ाए और काफ़ी सारे फीचर्स के साथ वैसे आ रहा है गूगल अब से अपकमिंग वीक्स में, तो हमारे पास बहुत सारी और भी सुविधाएं होंगी।
जी ये जो एक्सटेंशन आपने बताया ना सर, ये भी नहीं लगता मोबाइल में, क्रोम ब्राउजर में हम ऐड नहीं कर सकते।
जी मैं बता रहा हूँ सर, मैं, मैंने अभी वही कहा, नहीं लगता सर मोबाइल में।
हम्म मोबाइल में नहीं लगेगा।
जी जी
जी मैंने सर अभी कहा विशाल सर, वो मोबाइल में नहीं होगा।
जी जी सर, यही पूछ रहा था। Thank you sir.
Thank you so much sir.
यदि किसी किन्हीं भी टीचर की कोई क्वेरी है तो बताइएगा,
धन्यवाद सर, हो गया ये सेशन अच्छा था और आपकी तरफ से काफ़ी इंफॉर्मेटिव जो है डेमो डेमोन्स्ट्रेशन बहुत अच्छा था, तो कवर कर लिया है हमने सभी कुछ। अभी कोई कोई टीचर हैं तो क्वेरी कर सकते हैं, उसके बाद ये एंड अप करेंगे। हेलो।
क्योंकि कोई क्वेरी नहीं आ रही है तो आ, हाँ जी मोहन जी,
हेलो सर. हेलो सर.
हाँ जी,
हाँ sir Sir
Thank you sir, thank you.
thank you Satya ma'am. Ji Mohan ji.
sir Sir हाँ सर, मैं ये कह रहा था कि जो आपने रिकॉर्डिंग की है उसका वीडियो अवेलेबल होगा?
जी बिल्कुल सर, मैं शाम को आपको ये इसका पूरा वीडियो अवेलेबल करा दूंगा।
हाँ हाँ, हमें हम दो बार देखना चाहते हैं इसको, है ना?
सर ये पूरा वीडियो आपके पास होगा, आई प्रॉमिस। शाम को आपके पास ये पूरा पूरा मैं वीडियो पहुंचा दूंगा सर।
हाँ हाँ, ओके सर, thank you sir. हाँ, जो कोई भी डाउट होगा हम फिर से क्लियर कर लेंगे।
जी सर, जी sir, thank you sir, thank you for question.
Vinay sir, Vinay sir.
जी विशाल सर।
सर जो ये मीटिंग हम रिकॉर्ड करेंगे ये ऑटोमेटिक क्या यूट्यूब पे सेव होगी या कैसे, मतलब कहाँ जाएगी?
नहीं सर, यूट्यूब पर करनी होती है सर।
सर
अच्छा, यूट्यूब पे अकाउंट बनाना पड़ेगा।
सर ड्राइव में सेव हो रही है।
जी सर।
हाँ।
सर डायरेक्टली आप
बाय डिफ़ॉल्ट ये ड्राइव में सेव हो रही सेव हो रही है।
जी, ये मुझे ड्राइव में मिल जाएगी ईमेल में, एंड वो मैं अपलोड करके आपको दे दूंगा सर।
सर नहीं, यदि हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो हमको
जी जी सर।
जी
बाय डिफ़ॉल्ट ड्राइव में हो जाएगी रिकॉर्ड सर?
दिलबाग सर, थोड़ा बताइएगा क्या कहना चाह रहे हैं आप?
नहीं आप।
सर मैं वही यही कह रहा हूँ कि जब हम रिकॉर्ड करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट कौन कहाँ ये हो जाएगी रिकॉर्ड सर?
सर आपको ईमेल में कुछ देर बाद ही यह मिल जाएगी, क्योंकि आपकी ड्राइव में सेव होती है, गूगल ड्राइव में, आपको ईमेल में मिल जाएगी।
जी sir, thank you sir.
Thank you Dilbag sir, thank you Vishal sir, thank you Nitin sir. यदि किन्हीं और की कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ बताइए, क्योंकि अब हम हमारे इस सेशन के कंक्लूजन की ओर आ चुके हैं। क्योंकि कोई क्वेरी नहीं है तो मैं thank you बोलना चाहूँगा प्रिंसिपल सर को, वाइस प्रिंसिपल मैम को, आप सभी शिक्षकों को दिल से आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि आप सभी ने बहुत पेशेंटली डेढ़ घंटे से यह सेशन देखा, समझा और मेरे साथ बने रहे इस ट्रेनिंग सेशन में। इसके लिए आप सभी का आभार और धन्यवाद। और इसी के साथ अपने आज के सेशन को मैं कंक्लूड करना चाहूँगा। Thank you so much. और आप सभी से अब रिक्वेस्ट है कि आप सभी इस सेशन को क्विट कर दें, क्योंकि जैसा मैंने बताया एज अ टीचर मैं सबसे आखिर में ही जाऊंगा, तो आप सबके जाने के बाद मैं लीव करूंगा। Thank you so much.